हेलो एवरीवन, लास्ट वीडियो में हमने 2022 और 2021 के पेपर को डिस्कस किया था कि उसमें बेसिक जो लॉजिक के थ्रू कितने क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं। इस बार हमने 2020 का पेपर लिया है, उसमें अराउंड 45 क्वेश्चन है जो आपके बेसिक कॉमन सेंस के थ्रू निकल रहे हैं। ठीक है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि सर आप पूरा पेपर लेके सॉल्व करो, लाइक 22 का पूरा होल पेपर लेके 100 क्वेश्चन आप बैठ के लगाओ। तो मैंने अराउंड 45 जैसे इस पेपर में लिए हैं, पिछले पेपर में अराउंड 25 लिए हैं, उससे पहले 35 लिए हैं 2022 वाले में। तो ये सारे जो क्वेश्चंस हैं ये BASIC LOGIC से हो रहे हैं। पूरा पेपर जब हम लोग करेंगे तो उसमें क्या होगा, कुछ लोग कुछ क्वेश्चन नॉलेज के थ्रू निकलेंगे, कुछ क्वेश्चन आपके बेसिक जो अंडरस्टैंडिंग है, आपका जो पीस ऑफ माइंड है, आप कितना सोच पा रहे हो उसके बेसिस पे निकलेंगे। ठीक है, कुछ क्वेश्चन होंगे जो छोड़ने होंगे, वो मैं आ, उनका भी एक पूरा फुल पेपर का लेक् वो वीडियो बना दूंगा जिसमें 19, 20, 21, 22 के 4 साल के पेपर आ, हम लोग डिस्कस करेंगे, पूरे कंप्लीट 100 क्वेश्चन कि 100 क्वेश्चन का एक फुल लेंथ कैसे पेपर डिस्कस करना है। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में। आ, जो इस पर्टिकुलर वीडियो में है 2020 में अराउंड 45 क्वेश्चन है जो मैं सॉल्व करूंगा, जो अपने बिल्कुल जो एक प्रैक्टिकल नॉलेज है, अपना पीस ऑफ माइंड है, उसके बेसिस पे होंगे। ठीक है, अगर आप 45 क्वेश्चन में जितनी भी हमने चीज़ें डिस्कस करी हैं, जो टेक्निक्स करी हैं, जो भी लॉजिक पैटर्न जो भी सारे आइडेंटिफाई किए हैं सिंगल टाइप के स्टेटमेंट में, 2 में, 3 में, 4 में, 5 में, 6 में और 7 में भी इवन किए, उन सबको यूज़ करना है, प्लस जो भी टेक्निक्स वगैरह जो भी हमने डिस्कस करी उन सबको यूज़ करना है। और अराउंड 45 क्वेश्चन में आप 40 तक सही कर सकते हो। मतलब अगर आप 40 तक सही कर रहे हो तो आपको 80 मार्क्स तो यहीं से मिल रहा है और कट ऑफ जा रही है आपकी 90। तो मतलब आपका जो नॉलेज वाला पोर्शन है वो अगर आपको 10-20 क्वेश्चन भी सॉल्व करके दे देगा तो I think आप इजीली कट ऑफ को क्लियर कर सकते हो। ठीक है, दूसरा पार्ट है कि आपको नॉलेज पे इक्वली फोकस करना है, क्योंकि ये ट्रिक्स है, टेक्निक्स है, ये आपकी डेवलप हो जाएगी। मतलब अगर आप 1-2 घंटे भी अगर दिन को पीवाईक्यू को सॉल्व कर रहे हो तब आपकी हो जाएगी, बट आप नॉलेज डेवलप करो, because जो कंसेप्चुअल पोर्शन है वो आपको टाइम लगेगा धीरे धीरे डेवलप करने में, तो उस पर आप ज़्यादा फोकस करो। नॉलेज और ट्रिक तो मैं बताता रहूँगा और एक मोमेंट के बाद आपको अप्लाई भी करने आ जाएगी। तो चलो इस, इस वीडियो में डिस्कस करते हैं, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन है ये कि इन्होंने पूछा है कि एडवांटेज क्या है, किसका एडवांटेज, जीरो टिलेज का। अब आप देखो, sowing of wheat is possible without burning the residue of previous crop. ठीक है, मतलब यही तो जीरो टिलेज है, मतलब इसमें कुछ ऐसा एक्सट्रीम नहीं बोला है कि आप ये मतलब जैसे स्टबल बर्निंग के रिगार्डिंग क्वेश्चन, मतलब उसके रिगार्डिंग दिया है कि अगर आप जीरो टिल करोगे तो उसका बेनिफिट क्या है। पहला क्वेश्चन बहुत लीनियंट है, without the need of nursery for rice sapling, direct planting of paddy seeds in the wet soil is possible. ठीक है, पॉसिबल है, मतलब जीरो टिलेज नहीं करोगे आप, डायरेक्ट प्लांटिंग करोगे, पॉसिबल है, मतलब इतना कुछ। और ये सारे जो, जो भी स्टेटमेंट्स दिए हों सारे पॉसिबिलिटी इंडिकेट कर रहे हैं। यहाँ पे पॉसिबिलिटी इंडिकेट कर रहा है, यहाँ पे पॉसिबिलिटी इंडिकेट कर रहा है और यहाँ पे भी पॉसिबिलिटी इंडिकेट कर रहा है। तो possibility is like progressive statement है, मतलब एक लीनियंट चीज़ बोल रहा है कि हाँ हो सकता है, carbon sequestration in the soil is possible, तभी तो होगा ना। आप जीरो टिलेज कर रहे हो तो उससे क्या होगा, उससे आपके जो भी कार्बन्स वगैरह है, जो भी गैसेस वगैरह है वो सोइल से रिलीज होगी। ये क्वेश्चन उन्होंने 2019 में पूछा हुआ ऑलरेडी, इस टाइप का क्वेश्चन। ठीक है, और ये जो वीट है और राइस है ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखो, ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है वीट और राइस का, ये जो पंजाब और हरियाणा में इस रीजन्स में जो भी इन्वायरमेंटल इश्यूज आ रहे हैं उनसे दिया है। इस बार जैसे राइस मीथेन का क्वेश्चन दिया था, फिर राइस इंटेंसिफिकेशन सिस्टम का क्वेश्चन दिया था। तो दिस पर्टिकुलर जो एरिया है, जो क्रॉप है, इन सबको आपको अच्छे से देख के जाना और इन तीनों, ये जो पर्टिकुलर क्वेश्चन है उसमें पॉसिबिलिटी शो कर रहा है और obviously zero tillage is a progressive thing, ठीक है, तो उसको अडॉप्ट करना चाहिए। तो उसमें पॉसिबिलिटी शो कर रहा है, तो जनरली क्या होता है, जो पॉजिटिव स्टेटमेंट हो गए ना वो सही होते हैं। जैसे अगर इन्होंने ऐसा बोला होता ना कि carbon sequestering is not possible in the soil या फिर ऐसा कुछ बोलता, तब पॉसिबिलिटी होती कि गलत होने की, क्योंकि वो एक नेगेटिविटी शो कर रहा है। अपने को सारे जो पॉजिटिव स्टेटमेंट है, पहला पॉजिटिव है हाँ, क्योंकि ये प्रोग्रेसिव चीज़ है, स्टेबल बर्निंग को फाइट करने का एक वे है, ठीक है। दूसरा पॉजिटिव स्टेटमेंट है, कोई इशू नहीं है और सब में पॉसिबिलिटी शो कर रहा है। तो ये विदाउट मतलब अगर आपको बेसिक पता हो कि जीरो टिलेज क्या है, इसका बेसिक मीनिंग क्या है, तब भी आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। अगर आपको नहीं पता है तो हिंदी में भी एक बार ही देख लो, ठीक है, क्योंकि हिंदी में कुछ चीज़ें क्या होती है कि स्टक कर जाती है आपको, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हो गया। ये क्वेश्चन देखो, अब ये क्वेश्चन क्या दे रहा है कि सोशल कॉस्ट। अब एक चीज़ देखना, मतलब इस वर्ड को ब्रेक करो, मतलब कार्बन के रिलेटेड कुछ सोसाइटी के, मतलब कार्बन के रिलेटेड है, उसकी सोशल कॉस्ट है, ठीक है। अब आपको आ गया, अब देखो, अब क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को मैंने क्यों दिया, क्योंकि ये क्वेश्चन मेरा सही निकला था और मुझे I had no idea कि भाई सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन क्या है। इसको देखो, it is a measure in monetary value. इन्होंने बोला है कि भाई पैसे के उसमें है, एक कॉस्ट है और ये मेजरमेंट है, मतलब तो इन्होंने क्या चीज़ दी है, एक तो कॉस्ट का बोला है, एक इन्होंने बोला ये एक मेजरमेंट का टूल है, प्लस उसमें मॉनेटरी वैल्यूज है, ठीक है। अब आप जाओ, अब आप सबसे पहले डी देखो, the contribution on individual person to the carbon footprint on the planet earth. इन्होंने सोसाइटी का पूछा है, मतलब as a social cost of carbon पूछा है, तो इंडिविजुअल की उससे रिलेटेड ही नहीं है, मतलब टोटली एब्सर्ड स्टेटमेंट बनाया। Effort put in by the climate refugee to adapt to live in a new place. अब ठीक है, अब लग रहा है कि ये सोसाइटी का है, क्योंकि जो भी क्लाइमेट रिफ्यूजी है वो सोसाइटी का पार्ट है और वो हो सकता है, लेकिन इन्होंने क्या दिया है, इन्होंने स्पेसिफिक चीज़ दी है कि कॉस्ट है। कॉस्ट हमेशा जैसे जीडीपी है तो जीडीपी को एक टाइम के पीरियड के बाद नाप मापते हैं, मतलब उसका जो मेजरमेंट होता है एक टाइम के पीरियड होता है। जैसे पॉपुलेशन है तो पॉपुलेशन की जो सेंसस होती है तो वो एक मोमेंट के बाद होती है। तो कॉस्ट है, जो कॉस्ट को हमेशा अगर आप मेजर करोगे तो या मॉनेटरी वैल्यू में एक टाइम पीरियड के बाद होती है, मतलब आप समझ रहे हो उस पर्टिकुलर टर्म का मीनिंग। जैसे उन्होंने एक प्रोटोकॉल करके क्वेश्चन दिया था, I think green green house gas protocol ऐसा कुछ करके क्वेश्चन था। तो प्रोटोकॉल का एक मीनिंग होता है, जो जितने भी ये सफिक्स लग रहे हैं ना उनका एक पर्टिकुलरली मीनिंग होता है। जैसे हमेशा ये लोग क्वेश्चन देते हैं, जैसे एमनेस्टी इंटरनेशनल है तो इंटरनेशनल वर्ड है उस जनरली उसका मतलब एनजीओ है। जैसे आप कोई भी देख लो, वेटलैंड इंटरनेशनल है वो एनजीओ है, एमनेस्टी इंटरनेशनल है वो एनजीओ है, कंजर्वेशन इंटरनेशनल है वो एनजीओ है। तो इंटरनेशनल जो वर्ड है ना वो एक एनजीओ शो कर रहा है, ठीक है, वो पर्टिकुलर मीनिंग का वर्ड है। एक उन्होंने क्वेश्चन दिया था डिस्ट्रिक्ट मिनरल फाउंडेशन 2015 में। तो फाउंडेशन का मतलब ऐसा होता है कि कुछ फाउंडेशन मतलब सोसाइटी के पर, सोशल पर्पज़ के लिए वो बनाया है। तो उसमें उन्होंने एक ऑप्शन दिया था कि मिनरल एक्सप्लोरेशन के लिए, भाई वो किसी और दूसरे ऑर्गेनाइजेशन का काम है, फाउंडेशन का काम है सोसाइटी के पर्पज़ के लिए। तो इन मीनिंग्स को भी देखना, काउंसिल का मीनिंग अलग होता है, कमेटी में कौन चेयरमैन होता है वो डिसाइडेड होता है।
काउंसिल में कौन चेयरमैन होता है, वो चीज़ डिसाइडेड होती है, बोर्ड क्या होता है, अथॉरिटी क्या होती है, इन सब का मीनिंग में जैसे जैसे आगे क्वेश्चन आएंगे तो we will we will try to understand. But इसमें ये क्या बोल रहा है, अब देखो दूसरा देखो, requirement of fossil fuel for a country to provide goods and service to its citizen, ये तो बहुत एब्सर्ड स्टेटमेंट है, मतलब रिलेटेड ही नहीं कर रहा। अब आप पहली में आओ, long term damage done by a ton of C O two emissions in a given year, मतलब इसमें आपको कुछ लग रहा है कि एक मेजरमेंट है और मॉनेटरी वैल्यू में। अब आप देखो, पहले को आप स्टेटमेंट को दोबारा पढ़ के देखो, ये जो पर्टिकुलरली बात कर रहा है सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन, ये कॉस्ट से आपने क्या समझा कि ये एक, एक पर्टिकुलरली एक ऐसी चीज़ को मतलब शो कर रहा है कि जिसमें कुछ मेजर हो रही है और मॉनेटरी वैल्यू में मेजर हो रही है और उसका एक पर्टिकुलर टाइम लाइन होता है। तो इन्होंने बोला गिवन ए ईयर, मतलब हमेशा जैसे जीडीपी को हम लोग मेजर करते हैं तो एक टाइम के बाद करते हैं, कुछ भी हो, सीपीआई इन्फ्लेशन हो, डब्ल्यूपीआई हो, उनका एक, एक वे होता है मतलब मेजरमेंट करने का, और इन्होंने स्पेसिफिकली दे रखा है कि मेजरमेंट इन मॉनेटरी वैल्यू। तो इस बेसिस पे आप अगर इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को ब्रेक करके पढ़ते तो आपको हिंट जाता। अब आपको श्योरिटी नहीं है कि यही होगा, लेकिन इन तीनों ऑप्शन को अगर आप हटा सकते हो इजीली, क्योंकि ये लोग ये तीनों ऑप्शन एब्सेंट बात कर रहे हैं। पहले में आप देखो लॉन्ग टर्म डैमेज किसमें है, मॉनेटरी वैल्यूज़ में, done by a ton of C O two in a given year, एक ईयर में जो कॉस्ट को सेटिस्फाइड कर रहा है, ठीक है। तो इस टाइप से आपको सोचना है कि जो वर्ड होते हैं ना किसी भी टर्म में उसका एक मीनिंग होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया। उसके बाद ये है पल्स प्रोडक्शन का है। अब आपको नहीं पता, मान लो जितनी भी क्रॉपिंग पैटर्न है, ये UPSC का फेवरेट टॉपिक है। इस बार इन्होंने फोर क्वेश्चन दिए हैं क्रॉपिंग पैटर्न से। क्रॉपिंग पैटर्न से पिछले साल जैसे पाम ऑयल का क्वेश्चन दिया था, शुगर केन का क्वेश्चन दिया था, क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर का क्वेश्चन दिया था। They are asking question from this particular segment around four three five question भी पूछ रहे हैं, मतलब आपको इसको अच्छे से प्रिपेयर करके जाना, ठीक है। अब देखो, अब इन्होंने पल्स प्रोडक्शन पूछा है तो इस बार मिलेट न्यूज़ में, क्योंकि 2023 का ईयर जो है वो मिलेट ईयर डिक्लेयर हुआ है, ठीक है। तो आप मिलेट के प्रोडक्शन में अच्छे से देखो कि बाजरा कहाँ पे है, जवार कहाँ पे है, मतलब किस किस स्टेट्स में, स्टेट पूछ सकते हैं, जैसे टी का इन्होंने इस बार पूछा है, ठीक है। अब आओ, अब इन्होंने क्या क्वेश्चन में क्या दिया है, अब आपको बेसिक सोचना है, मतलब ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, ठीक है। पहले ये देखो तीन टाइप का स्टेटमेंट है, हमने क्या डिस्कस करा था, एक चीज़ की तीन में तीन की सही होने की पॉसिबिलिटी लिस्ट है। आप कोई भी क्वेश्चन उठा के देख लो, हार्डली एक आध क्वेश्चन आता। कौन सा क्वेश्चन होगा, एक क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर का क्वेश्चन आया दो हज़ार इक्कीस में, उसमें वो नॉन साइंस एंड टेक का था और पोल्यूशन का नहीं था, और उसमें तीन के तीन ऑप्शन थे। तो अब जो भी ट्रिक्स मैं बता रहा हूँ, जो भी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, उसमें यह है कि अगर आप दस क्वेश्चन में अप्लाई करोगे तो आपका सेवन टू एट निकल निकलेगा आपका, श्योर है। दो, एक दो क्वेश्चन हार्डली डिविएट करेंगे तो वो करेंगे, मतलब ऐसा कोई, अब तुम खुद सोचो, मतलब इतना टफ एग्जाम है, अगर आपको टेन में से सेवन एट क्वेश्चन मिल रहे हैं, और सेवन एट कब मिलेंगे, जब आप डीपली अच्छे से समझोगे, मतलब पैटर्न क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, इन सबको अप्लाई करोगे, ठीक है। अब आप देखो अपना डी गलत हो गया, अपन ने क्या चीज़ डिस्कस करी, आप एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, आपको एक ना एक क्वेश्चन, एक स्टेटमेंट आप गलत बनाओगे, ये है, ये चल रहा है, मतलब पैटर्न है ये UPSC का। मैं कोई ऐसे अकड़म बकड़म उसके बेसिस पे बात नहीं कर रहा हूँ, मतलब ये साइंटिफिक चीज़ है, आप जाके देख लो जिसमें थ्री के थ्री की पॉसिबिलिटी लिस्ट है।
अब देखो, अब इसमें आओ आप थर्ड ऑप्शन देखो पहले सबसे। In the last three decades मतलब उन्होंने क्या बोला कि तीस साल में while the production of kharif pulses has increased and the production of rabi crop pulses has decreased. अब आप देखो, एक बोल रहा है कि तीस साल में बढ़ी है, दूसरा बोल रहा है तीस साल में घटी। ऐसा कभी नहीं होता मतलब हमेशा एक चीज़ ध्यान रखना। इन्होंने बहुत बार क्वेश्चन पूछे हैं कि जीडीपी का जो मार्केट प्राइस है, ऐसा कुछ करके एक क्वेश्चन था कि वो इंक्रीज हो रही है एफडीआई मतलब बढ़ रहा है काफ़ी टाइम से, इन्फ्लेशन काफ़ी टाइम से तीस साल से बढ़ रही है। पिछले साल वो क्वेश्चन पूछा था कि जो ट्रेड डेफिसिट है वो काफ़ी टाइम से, ऐसा कुछ था, एक बीस में ही क्वेश्चन है, नेपाल का ही क्वेश्चन था या किसी और एक टर्म का था कि पिछले दस साल में हाँ श्रीलंका के साथ उनका ट्रेड कंसिस्टेंटली बढ़ रहा है, घट रहा है, ऐसा कुछ क्वेश्चन था। कंसिस्टेंटली कभी नहीं होगा, मतलब ऐसा नहीं होगा कि वो बढ़ ही रहा है, मतलब there are always ups and downs. अब कहीं पे भी होगा अप्स एंड डाउन्स होगा। इस पर्टिकुलर लॉजिक को आप समझो, ठीक है, गॉट that. तो ऐसा नहीं होगा कभी, क्या पता किसी ईयर में मानसून कम आया हो तो वो पल्सेस का प्रोडक्शन डाउन हो गया हो खरीफ पल्सेस का, या कभी मतलब मानसून तगड़ा गया तो वो ऊपर चली गई हो। मतलब this is like एक लॉजिक है, उसको आपको यूज़ करना है। ये बहुत सारे क्वेश्चंस में यूज हुआ है, बीच में भी इसके साथ इस पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चन जो एक लॉजिक है उससे तीन चार क्वेश्चन आए थे, आगे आएगा मैं डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। ये गलत हो गया। अब आप देखो ये अपना ऑटोमेटिकली गलत हो गया D. Now you are left with one और टू, मतलब या तो इन दोनों में से एक गलत है, मतलब कोई भी, ये आप इतनी अंडरस्टैंडिंग पे पहुंचे हो। अब आपको निकालना है कि सही कौन सा है या गलत कौन सा है, जिसमें आप श्योर हो उसमें आप टिक करना। अब देखो green gram alone accounts for nearly half of the pulses, मतलब ये क्या बोल रहा है कि पचास परसेंट जो एरिया है, मतलब जो प्रोडक्शन है वो आपका ग्रीन ग्राम कर रही है। अब सेवन एट पल्सेज है, आप सोचो इसकी पॉसिबिलिटी लीस्ट है, मतलब कि पचास परसेंट से ज़्यादा हो, मतलब या कोई ग्राउंड नट होगा या कोई दूसरा वे होगा, मतलब दूसरा कुछ पल्सेज होगा, इसकी पॉसिबिलिटी लिस्ट है कि पचास परसेंट ज़्यादा। मतलब सोचो आप अगर सौ परसेंट में जैसे अगर कुछ आठ नौ चीज़ें हैं तो उसमें किसी एक चीज़ का फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा, अगर इन्होंने बोला होगा ना कि मेजर रोल, मतलब ऐसा बोला होगा कि, कि मेजरली जो प्रोडक्शन हो रहा है वो ग्रीन ग्राम से हो रहा है, तो मेजरली में एक पॉइंट आता कि हाँ हो सकता है, लेकिन अलोन अकाउंट फॉर मतलब ये एक ही around fifty percent pulses production कर रही है, this is the least possibility. मतलब आप ट्राई टू अंडरस्टैंड इसका एक इस, उसमें जाओ इंट्यूशन वाले जोन में कि पचास परसेंट होना लीस्ट पॉसिबिलिटी है, इसका अभी आप रख रहे हो, ठीक है। Black gram can be cultivated both kharif and rabi crops, बहुत सारी क्रॉप्स है जो मतलब, मतलब है जो डबल रबी में भी ले सकते हो आप, खरीफ में भी ले सकते हो, तो इसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, इसकी पॉसिबिलिटी कम है, गेटिंग that. और ये सही भी है, मतलब ग्रीन ग्राम अलोन अकाउंट नहीं करता, मतलब उसका परसेंटेज बहुत कम है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन गलत है, ये सही हो गया आपका। अब इसका कैसे निकला है सही, तीसरा आपने हटा दिया, दूसरे और अब आपको श्योर पता है कि इन दोनों में से एक गलत है, ऐसा तो है नहीं कि वन और टू दिया हुआ तब इश्यू होता, तब आप मतलब आपको डाउट हो सकता था, लेकिन आपको श्योर पता है कि एक गलत है दूसरा सही है, तो इनमें क्या करना है कि आपको वेटेज रखना है कि ये ज़्यादा वल्नरेबल है, ज़्यादा लूज है, इसकी पॉसिबिलिटी ज़्यादा गलत है, तो वो निकालना है। ये क्वेश्चन मेरा ऐसे ही बन गया था, ठीक है। तो आपको ट्राई करना है, आपको नहीं भी पता हो फेस वैल्यू पे कभी कुछ नहीं देखना, कल को क्या पता वो लोग पाम ऑयल का पूछ ले या किसी मिलेट का पूछ ले कि With reference to the millet production in India consider the following statement, they can ask. तो आपको घबराना नहीं है, आपको जस्ट जो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल स्टेटमेंट है उनको निकालना है, ठीक है। गेटिंग that, ये हो गया। अब ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है। क्यों इंटरेस्टिंग है? इस टाइप के क्वेश्चन अराउंड UPSC ने प्रीवियस ईयर में भी पूछे हैं, दो से तीन क्वेश्चन। ये भी एक पैटर्न है। अब जो भी चीज़ हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ना, आप क्या करना कि अपना जैसे बाईस का पेपर, इक्कीस का पेपर और बीस का पेपर जो हम लोग डिस्कस करेंगे या कर रहे हैं अभी, एक नोटबुक बनाना, उसमें सारी चीज़ें लिखना और आप खुद नोटिस करना कि ऑल्टरनेटिव ईयर पे एक या दो पैटर्न रिपीट होते हैं, ठीक है। मतलब जैसे ये डिकेड वाला था कि तीस साल में बढ़ रही है, ये एक काइंड ऑफ आपकी अंडरस्टैंडिंग है। जैसे हमने डिस्कस किया था फाउंडेशन का मीनिंग अलग है, बोर्ड का अलग है, अथॉरिटी का अलग है, प्रोटोकॉल का मीनिंग अलग है, कोड ऑफ, जैसे वो पोलार कोड इस बार आया था, कोड का मीनिंग अलग है, क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर है तो ट्रैकर का मीनिंग होता है, ठीक है। तो वो आपको समझ आएगा धीरे धीरे। आप मतलब एक practically you are you will be more intelligent कि इनका मीनिंग आप सब थोड़ा ना पढ़ सकते हो। मतलब टी बोर्ड है तो ऑब्वियसली बोर्ड का मीनिंग एक स्टैचुरी बॉडी होती है, मतलब जनरली। तो आप इस टाइप की चीज़ें देखना, मतलब एक कि बोर्ड का मीनिंग क्या होता है, अथॉरिटी का मीनिंग क्या होता है, इन सब के जो सफिक्स है ना उनको अच्छे से, ठीक है। अब देखो solar power can be used for running surface pumps, ठीक है, not for the submersible pump. अब आप एक चीज़ देखो, इलेक्ट्रिसिटी है, अगर एक पंप में यूज होगी तो दूसरे में भी होगी ना, मतलब ऐसा बहुत लीस्ट पॉसिबिलिटी है कि कोई चीज़ इसमें होगी तो दूसरे में नहीं होगी। ये एक, एक टाइप ऑफ स्टेटमेंट बनाया हुआ है। दूसरा देखो, solar power can be use for running centrifugal pumps and not with the ones piston. अब आप श्योर हो कि भाई पिस्टन में पक्का ही नहीं होता तब हो सकता है। और जनरली इसमें क्या होता है कि UPSC इस टाइप के स्टेटमेंट बना रही है कि this can be used in this but can not be used in this. और इलेक्ट्रिसिटी है, सोचो आप इलेक्ट्रिसिटी तो यूज़ कर ही सकते हो ना, मतलब ऐसा कोई वो नहीं है कि मतलब एक्सट्रीम दिया हो, तो इसके बेसिस पे ये दोनों स्टेटमेंट गलत हो जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका डी निकल जाता है। ये एक पैटर्न है, दो तीन क्वेश्चन आए हुए, आप इसको देखना कि this can be used in this but this can not be used in this. तो यहाँ पे तो सोलर पावर है, तो सोलर पावर की पॉसिबिलिटी है कि वो यूज हो सकता है। अब ये ओशन मीन टेम्परेचर है। अब कुछ लोग मेरे को बोल रहे थे कि सर ज्योग्राफी के क्वेश्चन बन नहीं रहे हैं, मतलब उसी टॉपिक से मैं सेपरेट एक वीडियो बना दूंगा जिसमें जो मैंने सारे मतलब अस्सी नब्बे पैटर्न्स हैं, सब पैटर्न है, उनका मैं बना रहा हूँ क्योंकि उसमें टाइम लग रहा है, काफ़ी काफ़ी चीज़ें हैं, उसके एग्जाम्पल्स निकालने एंड ऑल। और ये है कि अगर आप दस क्वेश्चन करोगे तो उसमें सेवन एट ही लगेंगे मैक्स। ये है कि आप नौ तक जा सकते हो, बट लीस्ट पॉसिबिलिटी कि आप नौ तक जा सकते हो, क्योंकि थोड़ा बहुत एग्जाम में प्रेशर भी रहेगा, हर चीज़ रहती है। तो आप अगर दस में से सात में भी जा रहे हो ना, तब भी चौदह और तीन गलत भी हुए तो कितने होंगे, हार्डली आपको बारह तक मार्क्स मिल रहे हैं। मतलब सोचो ये बहुत बड़ी बात है, अगर सौ के हिसाब से करो तो आपको एक सौ बीस मार्क्स मिल रहे हैं। तो आपको ये पॉइंट देखना है कि एक ट्रेड ऑफ भी तो मिल रहा है आपको, तो उसके माइंड से जाना, हर चीज़ को क्रिटिसाइज़ नहीं करना होता है कि ये ट्रिक्स और रूल्स क्या है। मतलब अगर आप ये है कि अगर आप इनको अच्छे से समझ के यूज़ करोगे तो you will definitely get around मतलब सौ, एक सौ दस के अराउंड में आपके मार्क्स होंगे। अब इसको देखो, हमने ज्योग्राफी में क्या चीज़ डिस्कस करी थी कि एक डाटा, दूसरा जो साइट्स होती है नॉर्थ वेस्ट ईस्ट, ये गलत देते हैं, ठीक है। अब इनमें देखना है कि क्या क्या चीज़ हो सकती है। Ocean mean temperature is measured up to a depth of छब्बीस डिग्री, एक है isotherm which is one twenty nine, exact एक डेटा दिया है कि one twenty nine metre in the south western, ये डायरेक्शन भी दी है in the Indian Ocean during January and March. अब देखो इन्होंने चार पांच फैक्ट दिए हैं। हमने जो क्वेश्चन डिस्कस करा था ना एक डबल स्टेटमेंट, ये डबल स्टेटमेंट वाला फैक्ट ही नहीं है।
एक तो ये स्पेसिफिक दे रहा है कि 26 डिग्री है, ठीक है, 26 डिग्री सेल्सियस है, फिर दे रहा है कि एग्जैक्टली 129 मीटर से। अब इसको आपको टैली करके जा, मतलब टैली करना है इसको कि एग्जैक्टली क्या है। तो ये इसकी पॉसिबिलिटी लिस्ट है कि टेम्परेचर एग्जैक्टली 26 डिग्री हो, फिर एक 129 मीटर ही हो, वो भी साउथ वेस्टर्न में हो और इंडियन ओशन में हो। अब देखो इन्होंने तीन चीज़ें गलत करी है और आप जाके इसको गूगल करके देखना, डेफिनेटली उन्होंने या इसमें साउथ वेस्टर्न में इसमें गड़बड़ कराए, या 129 में गड़बड़ कराया, या 26 डिग्री सेल्सियस में गड़बड़ कराए। They are making statement wrong, जिसमें डाटा हो, जिसमें साइड वेस्ट साइड का इशू हो, या फिर ये सदर्न वेस्टर्न दिया हो, यहाँ पे इशू, जैसे इस बार बीडी बाड़ी दिया था उसमें उन्होंने फर्स्ट स्टेटमेंट में डायरेक्शन चेंज कर दी थी, ठीक है। पहला हो गया गलत, पहला फैक्चुअल है पूरा। अब दूसरा देखो, O M T collected during January and March can be used. अब ऑब्वियसली ओशियन मीन टेम्परेचर है, आप टेम्परेचर एक कलेक्ट कर रहे हो, assessing the whether the amount of rainfall in the monsoon will be less और more than a certain long term mean. Obviously मतलब कोई चीज़ अगर आप डेटा कलेक्ट कर रहे हो तो डेटा कलेक्शन के बेस पे आप ये तो असेस तो कर सकते हो कि भाई क्या क्या सिचुएशन रहेगी मानसून की। तो second statement is very lenient, मतलब कोई ऐसा इशू नहीं है स्टेटमेंट में कि आप हटा दो, ठीक है, गेटिंग that. तो ये हो गया दूसरा स्टेटमेंट सही। और आप एक डबल स्टेटमेंट की मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, उसमें क्या होता है कि जनरली अगर आप एक फैक्चुअल स्टेटमेंट फाइंड आउट कर लेते हो तो दूसरे की प्रोबेबिलिटी है कि वो लीनियंट होगा। अगर वो लीनियंट है तो डेफिनेटली वो क्वेश्चन सही है आपका। अगर वहाँ पे कुछ फैक्चुअल्स है तो प्रोबेबिलिटी हो सकती है कि दोनों के दोनों गलत हो, ठीक है। अब ये देखो इन्होंने बोला कि एडवांटेज, तो हमेशा देखना कि जो पॉजिटिव स्टेटमेंट होंगे वो सही होंगे, ठीक है। फर्टिगेशन के पूछा है, ठीक है। आओ आपको कुछ नहीं पता, लेकिन आपको ये पता है कि यहाँ पे ऑप्शन कह रहा है कि एक क्वेश्चन गलत है, मतलब एक स्टेटमेंट गलत है, मतलब इन्होंने कुछ छेड़खानी नहीं करी है, सीधा बोल रहे हैं कि इन चारों में से तीन सही है, एक गलत है। आपको ये इन्फर करना है कि अब आपको ऐसे नहीं कि सीधा पहला दूसरा पढ़ लिया, तीसरा पढ़ लिया, चौथा पढ़ लिया, फिर क्या यार पहला नहीं आ रहा, दूसरा भी नहीं आ रहा, तीसरा भी नहीं आ रहा, चलो एक चौथा आ रहा, आपको जैसे एग्जाम्पल दे रहे हैं। पहले आप यहाँ से देखो कि भाई अपने को ये जानना ही नहीं है कि पहला आ रहा, दूसरा आ रहा, तीसरा आ रहा, अपने को ये देखना है कि क्वेश्चन क्या डिमांड कर रहा है। क्वेश्चन की क्या डिमांड है कि यहाँ से एक गलत है वो निकालो, दैट्स इट। अब आप देखो controlling the alkalinity in the of the irrigation water is possibility, यहाँ पे भी पॉसिबिलिटी शो कर रहा है, जैसे पीछे वाले एक क्वेश्चन में जीरो टिलेज में हमने देखा था, ऑब्वियसली मतलब एडवांटेज पूछ रहा है, मतलब फर्टिगेशन के एडवांटेज पूछ रहा है, मतलब कुछ पॉजिटिव चीज़ होगी। और यहाँ पे पॉजिटिव दे रहा है कि जो अल्कलिनिटी है वो पॉसिबल है, मतलब उसको कंट्रोल करना पॉजिटिव चीज़ है, कोई इशू नहीं है, मतलब ऑब्वियसली फर्टिगेशन है तो उसका एडवांटेज यही तो है, इसीलिए तो बात कर रहे हैं। एफिशिएंट एप्लीकेशन ऑफ रॉक ये phosphate and all the other phosphatic fertilizer is possible, यहाँ पे भी पॉसिबिलिटी बात कर रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है, रॉक फॉस्फेट तो यूज़ हो सकता है, लेकिन बाकी सारे जो फर्टिलाइजर है फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर वो भी हो सक-, यूज़ हो सकते हैं। यहाँ पे लीस्ट पॉसिबिलिटी है। जैसे इन्होंने क्या दिया था एक बार, इस बार क्वेश्चन प्लास्टिक वाला क्वेश्चन दिया था इस बार, आ, पॉलीथीन टेट्राफ्लाइट का। उन्होंने क्या बोला कि एनी बेवरेजेस, मतलब कोई भी बेवरेजेस है उसको हम लोग स्टोर कर सकते हैं उस टाइप की कंटेनर्स में। अब आप देखो, मतलब यहाँ पे भी यही पैटर्न दे रहा है, तो आपको क्या हुआ UPSC के पेपर्स में क्या लिखा है, आपको इन्फॉर्मेशन चेंज मिलेगी, लेकिन जो कोर सिमिलर पैटर्न है वो सेम मिलेगा। यहाँ से आपको एक आइडिया जाना चाहिए कि यार ऑल अदर होना मुश्किल है, अगर एक भी नहीं हुआ और इनका कंपोजिशन डिफरेंट डिफरेंट है, सब सब यूज नहीं होते, मतलब ये स्टेटमेंट गलत है, आपको समझना। अब तीसरा देखो, increased availability of nutrients to the plant is possible, ये भी पॉजिटिव स्टेटमेंट है और एडवांटेज है, मतलब आप समझ रहे हो, आप इस, इस स्टेटमेंट को अच्छे से समझो, मतलब ये क्या बोल रहा है कि न्यूट्रिएंट्स जो प्लांट्स को न्यूट्रिशन होंगे उनकी अवेलेबिलिटी ज़्यादा होगी, होगी। फर्टिगेशन पूछ रहा है, उसके एडवांटेज पूछ रहा है। चौथा देखो, reduction in the leaching of chemical nutrition is possible. अब इसमें क्या पॉसिबिलिटी शो कर रहा है, अब इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में क्या है ना, इस क्वेश्चन में कि पॉसिबिलिटी सब में शो कर रहा है, लेकिन एक्सट्रीम स्टेटमेंट एक ही है, टू। इस ये बोल रहा है कि जो ऑल अदर फर्टिलाइजर्स है उनको भी आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है, गेटिंग that. तो अब इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करना है कि आपको पहले देखना है कि ऑप्शन में वो क्या पूछ रहा है, फिर देखना आपको कि क्वेश्चन में, अब ये सारा इतना नहीं प्रिपेयर कर सकते हो आप, मतलब UPSC पता नहीं क्या पूछ ले कल को, तो आपको ये करना है कि जो लीनियंट स्टेटमेंट है उनको निकालो, जो फैक्चुअल है, अब आप में इसमें रिस्क लेते टू, और ये मेरा क्वेश्चन ऐसे ही निकला था कि ऑल अदर फॉस्फेटिक फर्टिलाइजर क्या पता ना हो, क्योंकि बाकी जो वन थ्री एंड फोर है वो लीनियंट है और पॉसिबिलिटी शो कर रहे हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन हो गया इजी। अब ये क्वेश्चन है, यहाँ पे बोला है छत्तीस परसेंट, पहला डेटा सिंगल डेटा है, पूरी प्रोबेबिलिटी है कि गलत है, ओनली अभी तक एक डेटा आया है single data ten percent M P lead में, जो दो हज़ार बीस का क्वेश्चन है जो सही हुआ है, only single data that I have found की वो डेटा सही हुआ है अभी तक पूरे पिछले सात आठ साल के पेपर में, और भी होगा लेकिन मैंने अभी तक एक क्वेश्चन नहीं देखा है जिसमें डेटा सही है, मतलब एक डेटा है जो सही है, ठीक है, छत्तीस परसेंट है। आप डेटा में ज़्यादा दिमाग लगाओ ही मत, ऊपर से ये सोचो कि क्रिटिकल और ओवर एक्सप्लोइटेड छत्तीस परसेंट है, मतलब छत्तीस परसेंट इज़ बहुत ज़्यादा है, मतलब सोचो इतना हमारे इंडिया में सेटअप है, इंस्टीट्यूशनल वगैरह सब कुछ है, सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी है, फिर इधर हम लोग क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन कर रहे हैं, तो छत्तीस परसेंट एक्सप्लोइटेशन करना बहुत मुश्किल है। मतलब ये अगर होता ना, मतलब दस बारह रेंज वाली, इतना ही है, मतलब इसी के रेंज में, ज़्यादा ज़्यादा नहीं है, छत्तीस परसेंट is like बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो इस पर भी आप डाउट कर सकते हो कि हाँ हो सकता है यार छत्तीस परसेंट बहुत है, और ये डेटा गलत है, तो डेटा पे हमेशा रिस्क लेनी है, ठीक है। अब देखो सेंट्रल ग्राउंड वाटर, अब आपको एक पता है श्योर है, ठीक है, हमने क्या डिस्क, डिस्कस करा था कि तीन के तीन की प्रोबेबिलिटी लिस्ट है, वो आप तीन स्टेटमेंट वाला एक बार वीडियो देख लेना, you will get a complete understanding कि किस टाइप से अप्रोच करना है, पैटर्न क्या रहता है, एक साइकोलॉजी क्या रहती है जब एग्जामिनर बनाता है, ठीक है। तीन गलत हो गया आपका, सिंगल गलत हो गया। अगर आपको सिंगल जैसे आप डेटा के बेस पे निकाल रहे हो तब भी तीन गलत हो रहा है, मतलब हमारा अगर तुम पहले के बाद अगर ऑप्शन में जाओगे तब भी सही है, पहले अगर ऑप्शन में जाओगे कि भाई ये तो श्योर गलत है तब भी सही है, मतलब आपका क्वेश्चन आ गया यहाँ पे, ठीक है। इसमें क्या बोल रहा है आप, दूसरा फैक्ट है आपको, जैसे मैं ये क्वेश्चन बता रहा हूँ कि आपको कुछ भी नहीं पता हो, ठीक है। अभी तो आपको सेंट्रल ग्राउंड वाटर अथॉरिटी पता होगी because ये अभी आया, अभी फिर से पूछा है, ये ऑप्शन दो हज़ार बीस बाईस के क्वेश्चन में दो नंबर दे, देगा आपको, अगर आपने इस पर्टिकुलर बॉडी को, इस ऑप्शन को भी देख लिया होता कि ये क्या है, ठीक है। तो ये आप छोड़ो।
पी वाई क्यू का अपन ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आपको ये चलो दो नहीं पता था, लेकिन क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं कि दो सही है भाई, मतलब ये क्वेश्चन से हमने इन्फर किया है बेस्ड ऑन दिस स्टेटमेंट कि यार डेटा भी है थर्टी सिक्स परसेंट बहुत ज़्यादा है, और दूसरा ये है कि ये स्टेटमेंट हटा दो तो आपके टू एंड थ्री लेफ्ट है। मतलब अब आपको ये करना है, पहले एक स्टेटमेंट हटा दिया ना, सीधा ऑप्शन में आ जाओ, हट गए, अब दो सही है, मतलब आपको दो को नहीं पढ़ना है, दो पे दिमाग ज़्यादा नहीं लगाना है, ये आपके पाँच पाँच सेकंड बचेंगे तो आप थर्ड राउंड कंप्लीट कर पाओगे, ठीक है। अब देखो India has the largest area under the ground water. अब यहाँ पे क्या क्या चीज़ है, आप बोलो कितना लीनियंट स्टेटमेंट है। ऑब्वियसली इंडिया एक एग्रीकल्चरल इकोनॉमी है, ठीक है, ऊपर से इंडिया का जो वीट और राइस है, जो मेजर मतलब क्रॉप्स है, वो पूरा ग्राउंड वाटर पे डिपेंडेंट है, तो ऑब्वियसली होगा ना, मतलब बाकी कंट्रीज में क्या हो रहा है कि जनरली माइक्रो इरिगेशन वगैरह है, इन सब के सोर्सेज बहुत अच्छे हो गए हैं और वो लोग एक मतलब जो वाटर एफिशिएंसी वो बहुत ज़्यादा है। इंडिया में वाटर एफिशिएंसी भी कम है और मेजरली एक ईजमेंट एक्ट है आई थिंक 1882 का, उसमें क्या होता है कि जो ग्राउंड वाटर के आ, मतलब ग्राउंड वाटर निकालने की परमिशन है वो लैंड ओनर को दी हुई है, तो उसके बेसिस पे क्या हो रहा है कि लोग अंधाधुंध निकाल रहे हैं वाटर। तो ये तो चलो एक इशू है, बट ये थर्ड स्टेटमेंट एक कॉम्प्लीमेंट्री है कि अपने को इतना तो पता है कि भाई इंडिया की जो इकोनॉमी है वो एग्रीकल्चर बेस्ड इकोनॉमी है और ground water is the most मतलब एक्सप्लोइटेड थिंग इन इंडिया, अगर हम लोग वाटर में बात करें तो। तीसरा कोई इशू नहीं है स्टेटमेंट में, मतलब आप थोड़ा अपना बेसिक जीएस का नॉलेज यूज़ करते तब भी आपका निकल जाता, ठीक है। दिस क्वेश्चन वाज ईजी। अब फिर आओ आप इसमें इंडियन ये डेजर्ट नेशनल पार्क, इस क्वेश्चन को मैं ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगा। यहाँ पे टू डिस्ट्रिक्ट है, ये दूसरा डेटा है, लेकिन एक चीज़ देखना, अब कुछ लोग बोलेंगे ऑब्वियसली मतलब गलत होगा आपका, मतलब ये है आप इसके बेसिस पे चलो एक को हटा दो, मतलब मान लो कि ये एक आपने गलत कर दिया, लेकिन आप देखो there is no human habitation, मतलब इससे ज़्यादा ये गलत है जो दूसरा स्टेटमेंट है। एक भी अगर झोंपड़ी मिल गई ना डेजर्ट नेशनल पार्क में और राजस्थान में यार, और ऊपर से इन्होंने दे रखा है कि बाड़मेर और जैसलमेर मतलब दो डिस्ट्रिक्ट में, पूरे दो डिस्ट्रिक्ट में अगर एक भी बंदा इनको मिल गया ना, दिस इज़ द मोस्ट, मतलब ये तो हज़ार परसेंट गलत होगा। अगर एक बंदा भी इनको कल को झोंपड़ी डाल के बैठ जाए तो इनका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। ये लॉजिक समझ रहे हो आप, मतलब कि पूरे जो नेशनल पार्क है इतना बड़ा है और बाड़मेर और जैसलमेर का एरिया सबसे बड़ा है, मतलब वो जो डिस्ट्रिक्ट है दोनों उनकी आई थिंक लोकसभा में वो कॉन्स्टिट्यूएंसी सबसे बड़ी है, लद्दाख के बाद है या लद्दाख से पहले ऐसा कुछ है, मतलब फर्स्ट टू पे ही है दोनों। तो उनका जो एरिया है वो बहुत बड़ा है, उस एरिया में एक भी बंदा नहीं हो, मतलब this is the most extreme statement that UPSC can give कि बिल्कुल नहीं है, मतलब तो आपका टू डेफिनेटली गलत है, मतलब हंड्रेड परसेंट टू गलत है। आप टू को गलत करो, you are left with one and three, मतलब ये डेटा है जो सही है, ठीक है। तो आपको हमेशा पॉसिबिलिटी रखनी है, it is one of the natural habitat of G I B, ठीक है, कोई इशू नहीं है। और इस क्वेश्चन से हमें क्या इन्फर करना था कि UPSC जनरली क्या करती है कि अब इस स्टेटमेंट से क्या करना था कि एक ऑप्शन गलत है, अब ऑप्शन गलत कौन सा है, तीसरे की प्रोबेबिलिटी कम है, दूसरा बहुत एक्सट्रीम ज़्यादा है, तो ये गलत होने की प्रोबेबिलिटी पहले और दूसरे में बहुत ज़्यादा है, मतलब दूसरा हो सकता है क्या पता डेटा सही भी हो, लेकिन ये पक्का गलत होगा, मतलब एक बंदा भी कोई झोंपड़ी मिल गया तो इनका स्टेटमेंट गलत है, ठीक है, ये हो गया। अब इसमें आओ, अब इस क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ना, मैं बस ये कह रहा हूँ कि जो क्रॉप्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, चार से पाँच क्वेश्चन हर साल आ रहे हैं इसमें, जैसे ये शुगर केन का आया है, ऊपर पल्सेस का आया है, ठीक है, उसके बाद इन्होंने आई थिंक राइस और उसमें सारा इंक्लूड करके दे दिया है। एग्रीकल्चर इज़ लाइक मतलब जो क्रॉपिंग पैटर्न वाली थीम है वो बहुत इंपॉर्टेंट है इनके लिए, ठीक है। अब आप एक क्वेश्चन को देखो, जस्ट एक इन्होंने क्या बोला, if bad weather condition prevails when sets are directly planted, मतलब ये बोल रहा है कि अगर भाई मौसम अच्छा नहीं है और आपने जो शुगर कैन के सेट्स है वो प्लांट किए, तो सिंगल बडेड सेट्स है have better survival as compare to large sets. मतलब इस ऑप्शन में जो स्कोप ऑफ मैनिपुलेशन है ना वो है, है कैसे आप देखो कि पॉसिबिलिटी है कि जब बैड वेदर होता है तब जो ये है लार्ज सेट्स है उनकी सर्वाइवल की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। आप अब ऐसे देखना आपको कि जो स्कोप ऑफ मैनिपुलेशन है किसी भी क्वेश्चन में वो कितना है किसी भी स्टेटमेंट में, तब आपको समझ आएगा। अब एक देखो, ये देखो चौथा, sugar cane can be cultivated using seedling prepared from tissue culture. ये कितना लीनियंट स्टेटमेंट है, मतलब इसमें कोई ऐसा वो नहीं है, मैनिपुलेशन का कोई स्कोप ही नहीं है। मतलब फोर्थ में there is no scope of manipulation हो सकता है, मतलब प्रोबेबिलिटी पूरी है। आप फोर्थ पे आओ, हट गया। अब तीसरे पे आओ, तीसरे पे कहाँ पे चेंज कर सकते हैं, जो सिंगल बडेड है, मैंने एक क्वेश्चन में डिस्कस भी किया टू टाइप वाले स्टेटमेंट में, ये स्वैप, स्वैप करते हैं, तो यहाँ पे इन्होंने स्वैप किया है। जो लार्ज सेट्स है वो ज़्यादा टिकेंगे ना, आप अच्छा सोचो, मतलब आपने चार पाँच सेट्स लगाए और एक सिंगल सेट्स लगाया साइड में, तो अगर बैड वेदर अगर आंधी तेज़ से आ रही है तो सिंगल बड तो अपने आप उखड़ के उखड़ के चला जाएगा, मतलब उसकी जो सर्वाइवल की कंडीशन है वो तो ख़राब है, मतलब वो तो कभी भी जा सकता है ना, बेटर सर्वाइवल थोड़ा ना है उसका, ठीक है, as compare to large sets. तो ये जो दो एंटिटी है उस पर आपको सोचना है और इनको रिवर्स करके भी सोचना है। ये एक पर्सपेक्टिव है, पैटर्न है कि UPSC चेंज करती है। जैसे जागीरदार जमींदार वाला क्वेश्चन अगर आप देखते हैं ना कि एक जो है उनकी जो लैंड ट्रांसफर है वो हेरिडेटरी और एक को देते हैं, तो उन्होंने क्या किया, स्वैप किया है। तो आपको स्वैपिंग करके देखना है। इस बार एक क्वेश्चन दिया था एच आई वी और उनका एडिनो वायरस वाला क्वेश्चन एक था, हाँ, उसमें क्या किया उन्होंने, पहला स्टेटमेंट स्वैप कर दिया। तो आपको हमेशा स्वैप करके भी देखना है कि क्या पता आप अगर इस क्वेश्चन को पढ़ते हो, थर्ड स्टेटमेंट को पढ़ते, आपको पहले तो इन दोनों पे एक गोला मारना है कि यार यहाँ पे स्कोप ऑफ मैनिपुलेशन है। आपको नहीं पता, आप इतना नहीं पढ़ के जा सकते शुगर केन के बारे में, मतलब नॉर्मल आप देख सकते हो कि कहाँ कहाँ पे है, टेम्परेचर क्या है, क्लाइमेट क्या है, लेकिन इतना नहीं पढ़ सकते। लेकिन आप इतना कर सकते हो कि यहाँ पे स्वैपिंग की पॉसिबिलिटी है। जब आप खुद स्वैप करके देखोगे, यहाँ पे डबल डाल दो और यहाँ पे सिंगल डाल दो, ये एग्जाम में मैं करता हूँ और इसको आप करना, मतलब दिस इज़ वेरी यूजफुल. मतलब फिर आप क्वेश्चन को पढ़ना कि ऑब्वियसली अगर बैड वेदर कंडीशन है तो डबल की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है सर्वाइवल की, तो हो गया आपका तीसरा गलत। आप आओ सीधा स्टेटमेंट में तीसरा गलत, यहाँ से तीसरा गलत, वन एंड फोर। अब फोर तो आपने कर दिया, ठीक है, आप वन को भी एक बार देख लो सो that कि आपका वो हो सके, एक कंफर्म हो सको आप। A substantial shaving is in seed material is made when bud chip seedling are raised in a nursery and transplanted in the main field. ये बोल रहा है कि पहले आप नर्सरी में रेज कर रहे हो और फिर उधर अगर आप मेन फील्ड में लेके जा रहे हो तो सेविंग हो रही है सीड की, सीड मटेरियल की, तो पॉसिबिलिटी है। मतलब उधर क्या हो रहा है, अगर तुम डायरेक्टली डिस्पर्स कर रहे हो तो क्या पता कुछ सीड्स खराब होके चले जाएँ, मतलब। लेकिन अगर नर्सरी से प्रॉपरली अगर तुम कर रहे हो फिर ट्रांसप्लांट कर रहे हो, देर इज पॉसिबिलिटी, यहाँ पे पॉसिबिलिटी शो कर रहा है, ठीक है। तो ये होने की प्रोबेबिलिटी है, मतलब इतना कुछ एक्सट्रीम नहीं है, इसकी भी है। अब देखो कि आप मतलब ये this is for your understanding कि आपको जो स्टेटमेंट गलत दिया है ना उसको भी देखना है। अब दूसरा इन्होंने गलत दिया और तीसरा दिया गलत, तीसरा हमने देख लिया कि इन्होंने स्वैप किया। अब दूसरे को देखो, when direct planting of sets is done the germination percentage is better with single budded sets.
as compare to many Buddhist. अब यहाँ पे भी इन्होंने स्वैप किया है, गेटिंग that ये दो, दो एंटिटी है, तो आपको ये भी देखना है कि जो स्टेटमेंट गलत दिया है ना वो क्यों गलत दिया है, so that you will understand in the next time कि यार ये स्टेटमेंट पक्का गलत होगा। मतलब उनकी साइकोलॉजी समझो, जो स्टेटमेंट सही है जो गलत है ना उस पर ज़्यादा समझो कि ये गलत क्यों दिया है, ठीक है। ये क्वेश्चन हो गया। अब देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस दोनों में ओनली है। अब तीसरा देखो, the temperature inside the eye of a cyclone is nearly ten lesser than the, यार जो साइक्लोन की आई होती है वहाँ पे कितना टेम्परेचर होता है, मतलब आप सोचो कि आप एग्जैक्टली कैसे बोल सकते हो कि दस परसेंट ही होगा, दस परसेंट लेसर, मतलब इसकी प्रोबेबिलिटी, इसकी जो एक्सट्रीम, मतलब एक जितना एक्सट्रीम UPSC दे सकता है ना वो स्टेटमेंट है, इसको आप सीधा सेफली हटा सकते हो कि भाई दस मतलब एक तुम एग्जैक्टली कैसे बता सकते हो उस, उस कंडीशन में जो साइक्लोनिक वाली कंडीशन है, क्या पता वो सुपर साइक्लोन हो, उसका जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हो या फिर नॉर्मल हो, कम हो, मतलब आप समझ रहे हो। तो ये डेटा के बेसिस पे सीधे ही आप हटा सकते हो ब्लाइंडली मतलब। लेकिन आप अगर थोड़ा लॉजिक में जाओ तो यार प्रोबेबिलिटी है कि टेन परसेंट से ज़्यादा हो या टेन परसेंट से लेसर हो या बिल्कुल कम हो, मतलब पॉसिबिलिटी है, क्या पता साइक्लोन बिल्कुल नॉर्मली हो या बहुत मेच्योर साइक्लोन हो, सुपर साइक्लोन हो, समझ रहे हो, तो इसकी प्रोबेबिलिटी एक्सट्रीम की ज़्यादा है। अब आप आओ ऑप्शंस में, मतलब इन दोनों में से एक ओनली सही है, ये आपने इन्फर किया है, और एक ओनली गलत है। अब आप क्वेश्चन को देखो तभी आप समझ पाओगे। Jet streams occur in the northern hemisphere only, यार ये तो सबको पता है कि जेट स्ट्रीम्स दोनों हेमिस्फेयर में, ठीक है, इसमें कोई इशू ही नहीं है। ये I think एक नॉर्मल अगर आपने एनसीईआरटी रीड करी है तब भी आपको पता हो, ठीक है। अब आपका ये तो हो गया श्योर। अब आप दूसरे को देखो कि ओनली सम साइक्लोन्स, देखो ये अगर तुम सम वाली पॉसिबिलिटी में जाओ ना तब भी आपका सही सही होता है ये क्वेश्चन। हमने कितने सम के क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, आप इक्कीस वाला और जो बाईस वाला वीडियो है उसमें देखना, सम नैनो पार्टिकल्स, मतलब कितने सारे क्वेश्चन थे कि सम और भी ज़्यादा थे, some species of the snakes are oviparous, मतलब जो सम है ना वर्ड, इसकी पॉसिबिलिटी है कि एक, अगर एक साइक्लोन में भी अगर आई डेवलप कर दी, मतलब एक साइक्लोन ने, तो भी इनका क्वेश्चन वो हो जाएगा, ठीक है, गेटिंग that. तो इन्होंने सही बोला है कि हाँ भाई ओनली सम जो मेच्योर साइक्लोन होते हैं वही आई डेवलप होती है वहाँ पे, तब आपको लॉजिक समझ आएगा। अब आप समझो कि मतलब अगर आप इन दोनों में से ओनली को हटाना था, आप सम के बेसिस पे भी हटा सकते थे, हाँ मतलब ओनली सम साइक्लोन, मतलब ये सही है, सेकंड स्टेटमेंट सही है, पहला गलत है, सॉरी, क्योंकि पहला क्या बोल रहा है कि <laughs> जेट स्ट्रीम नदर्न हेमिस्फेयर में, वो तो सबको पता है कि नदर्न हेमिस्फेयर में नहीं है, मतलब पहला वैसे भी हटा सकते हैं, बट मैंने जस्ट एग्जाम्पल के लिए दिया है कि ओनली सम साइक्लोन, हो सकता है कि एक साइक्लोन भी अगर डेवलप कर रहा है ना तभी इनका स्टेटमेंट सही है, गेटिंग that. तो ये कुछ पूरा क्वेश्चन आपके इतने बेसिक अंडरस्टैंडिंग पे हो जाता है कि जेट स्ट्रीम्स दोनों में है, नदर्न और सदर्न में, आपको इतना भी पता हो तब भी आपका क्वेश्चन सेफली बन जाता है, ठीक है। अगर आपको देखो, आपने अगर दूसरे वे से अप्रोच करते हैं इस क्वेश्चन को, अगर आपने पहला स्टेटमेंट देखा होता एंड you are sure कि भाई ये तो पक्का गलत है, ठीक है। अब आप ऑप्शंस में आओ, पहला पक्का गलत है, पहला पक्का गलत है, ठीक है। अब दो में आपको झंझट लेनी नहीं है कि सम साइक्लोन डेवलप होंगे या नहीं होंगे, आप सीधा तीन पे आ जाओ। तीन पे आपने डेटा बेल देख के हटा दिया, बस हो गया आपका क्वेश्चन। ऐसे भी कर सकते हो। And this is most easiest and I think अब इसमें I don't think कि आपको नॉलेज बस इतनी ही चाहिए कि आपको जेट स्ट्रीम पता हो, that's it, ठीक है। अब ये एडवांटेज, ये तो I think I आपने क्वेश्चन डिस्कस कर लिया है, आ, ये भी कर लिया I think, ये कुछ क्वेश्चन रिपीट हो गए। ओशन मीन टेम्परेचर ये भी कर लिया है, हाँ ये क्वेश्चन हाँ। अब इन्होंने बोला कि पब्लिक इन्वेस्टमेंट क्या है एग्रीकल्चर में। अब इन्होंने क्या किया था, जैसे देखना एक मैं अच्छी चीज़ बता रहा हूँ कि जो 2020 का क्वेश्चन था उसमें उन्होंने एग्रीकल्चर भर भर के दिया है। तो कोचिंग वाले और जितने भी उस साल के जो भी मॉक टेस्ट वगैरह थे उनमें जो भी कोचिंग वाले होते हैं उन्होंने अच्छे खासे क्वेश्चन एग्रीकल्चर से दिए। लेकिन उन्होंने क्या किया, 2021 का पेपर था वो जनरल पेपर बना दिया, साइंस से लेके फिजिक्स से लेके केमिस्ट्री से लेके स्पोर्ट्स से लेके अवार्ड से लेके सब दे दिया। मतलब तुम कितना पेपर बना दो वो रिलेवेंट ही नहीं होगा। इस बार क्या किया, इस बार क्या किया, जब ये पेपर दिया तो सारे कोचिंग मटेरियल अवार्ड्स पूछने लग गए, नोबेल प्राइज़ किसको दे दिया, ये किसको दे दिया, पुलित्जर अवार्ड किसको दे दिया, वो गैस करने लग गए, ये आएगा वो आएगा। यार UPSC का पैटर्न समझो, they won't repeat their pattern, they want some unpredictability होनी चाहिए थोड़ी बहुत। अगर 10-15 क्वेश्चंस में अनप्रिडिक्टेबिलिटी है तभी तो उनको एक, उनको क्या करना है, उनको मतलब they want कि भाई लोग वहाँ बैठ के क्वेश्चन सॉल्व करें, तभी तो इतने एग्रीकल्चर के क्वेश्चन दिए हैं, नहीं तो क्यों देते। और एग्रीकल्चर के क्वेश्चन सारे लॉजिक से दिए, मतलब मेरे एग्रीकल्चर के सब क्वेश्चन सही हुए थे। और इतना हम लोग डीप में जाते ही नहीं है ना, बट जस्ट लॉजिक, आपको एक basic presence of mind, peace of mind और कामली सोचना है कि हो सकता है नहीं हो सकता है, ठीक है। अब बाईस में उन्होंने क्या किया, I R के बारह तेरह क्वेश्चन दे दिए, और I R के बारह तेरह क्वेश्चन ही मेरे सही हुए, ऑल मतलब लगभग सही, एक आध शायद एक वो एक क्वेश्चन गलत हुआ था जिसमें गवर्नमेंट का आया था कि I R का ही कोई क्वेश्चन था, अभी मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं है, तो वो क्वेश्चन एक गलत हुआ था, बाकी ऑलमोस्ट सारे सारे क्वेश्चन सही हुए थे। बस आप BASIC LOGIC लगाओ कि क्या क्या निकल सकता है, क्या क्या बच सकता है, मतलब जो वल्नरेबल है उन सबको, तब जाके हो सकता है, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखो, इस बार क्या करेगा, इस बार तुम टेस्ट सीरीज में देखना लोग I R के भर भर के क्वेश्चन पूछेंगे, मैप कर लो, ये कर लो, यार UPSC नहीं पूछेगा I R इस बार। इस बार वो लोग कुछ और ही पूछ सकते हैं, ज्योग्राफी पूछो, हिस्ट्री पूछो, हिस्ट्री चलो पूछ ही रहे, कोई ऐसा सब्जेक्ट उठा दिया उठा दिया जो बिल्कुल नहीं पूछ रहे थे, मतलब this is मतलब वो ऐसा सब्जेक्ट है ना वो UPSC खेलना चाह रही है, वहाँ पे तुम नहीं कर सकते, लेकिन तुम अपना पैटर्न और इसको मजबूत कर सकते हो ताकि किसी टाइप का क्वेश्चन आए तो आप फेस कर सको, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देखो, हमने एक चीज़ डिस्कस करी थी कि आपको जितना बड़ा स्टेटमेंट है उसमें कुछ ना कुछ एक ना एक ऐसा होगा, मतलब जो एक होता है ना लूज पॉइंट है कि जितना बड़ा आदमी होता है उसकी कुछ ना कुछ एक कमजोरी होती है, मतलब कुछ ना कुछ एक वल्नरेबिलिटी होती है। तो ये एक, एक काइंड ऑफ से बहुत बड़ा आदमी है, जैसे अडानी की अभी रिपोर्ट आई है तो आपने हिंडनबर्ग की रिपोर्ट पढ़ी होगी कि जितना बड़ा आदमी है कुछ ना कुछ उसमें इश्यूज है, अगर आप पॉइंट आउट कर लो तो मतलब हो है इश्यू है। तो यही सेम स्टेटमेंट, यही सेम लॉजिक यहाँ पे भी लग रहा है, कितना बड़ा सात स्टेटमेंट का, छः स्टेटमेंट का, पाँच स्टेटमेंट का, वो सबसे ईजीएस्ट क्वेश्चन है। अब आप इसमें पढ़ो, आप इसमें एक स्टेटमेंट पढ़ना, फ्री इलेक्ट्रिसिटी अगर आप दे रहे हो तो ये पब्लिक इन्वेस्टमेंट कैसे होगा? आप सोचो, अगर आप फ्री फ्री इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हो, ठीक है, तो ये सीधा आप सेफली हटा सकते हो इसको फोर को।
अब आओ आप इन तीनों में, इन तीनों में कोई कॉमन स्टेटमेंट टू है, ठीक है। अब आप देखो इन्होंने क्या पूछा है कि हाँ, waiver of agriculture loans by the banking system, इसका कोई रिलेवेंस नहीं है, ये भी पब्लिक इन्वेस्टमेंट में नहीं आएगा। आपको अगर बेसिक पब्लिक इन्वेस्टमेंट का पता हो, अगर आपको ये सब भी ना पता हो, मतलब हम ये मान रहे हैं कि आपको चलो पब्लिक इन्वेस्टमेंट का कुछ नहीं पता हो, लेकिन आपको इतना पता है कि जो एमएसपी देते हैं वो पहली बात तो ऑल क्रॉप्स पे नहीं देते हैं, दूसरी चीज़ है कि वो पब्लिक इन्वेस्टमेंट नहीं है। पब्लिक इन्वेस्टमेंट क्या होगा जिसमें मतलब कुछ कैपिटल क्रिएट हो रही हो। एमएसपी क्या है, मतलब एक मोर ऑफ एक, एक सब्सिडी ओरिएंटेड वो है, मतलब इन्वेस्टमेंट का मतलब समझ रहे हो आप, मतलब कुछ एक कैपिटल वगैरह कुछ क्रिएट हो रही हो। इस सब में देखो आप कंप्यूटराइजेशन हो रहा है, यहाँ पे क्या हो रहा है, सेटिंग अप ऑफ कोल्ड स्टोरेज, यहाँ सब में कुछ कैपिटल बन रही है, लेकिन तुम लोन वेव कर रहे हो, तुम फ्री इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हो, तुम एग्री एमएसपी दे रहे हो, ये सब कुछ पब्लिक इन्वेस्टमेंट में नहीं है, ये मोर ऑफ सब्सिडी उस नेचर में है, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन वहाँ से हट जाता है। अगर आपको ये एक पर्टिकुलर सिंगल स्टेटमेंट पता होता ना, लाइक इसका क्या हुआ था, ये क्वेश्चन मैंने फर्स्ट स्टेटमेंट देख के I was sure कि एमएसपी नहीं है। अब आप क्वेश्चन पे आओ, पहला हट गया, ये हट गया, ये हट गया, खत्म। अगर आपको ये पांच स्टेटमेंट पढ़ने ही नहीं है, और ये मैंने लिटरली मतलब ऑनेस्टली पढ़े ही नहीं थे, तो क्या करना आपको, the moment you know hundred percent कि यार इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, आप सीधा स्टेटमेंट पे आओ, क्या पता वो एक ही स्टेटमेंट हो सबसे सब लूज हो। इसमें बस आपको पर्टिकुलरली इस पर ध्यान देना था, एक तो एमएसपी, दूसरा ऑल क्रॉप्स। पहली बात तो मतलब इंडिया में ऑल क्रॉप्स पे है ही नहीं, और दूसरा जो कैपिट अपना पब्लिक इन्वेस्टमेंट है वो नहीं है, ठीक है। ये हो गया, ये भी इजी क्वेश्चन था। ये एलिफेंट का क्वेश्चन पूछा है, ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, क्योंकि अब ये है ना कि जैसे ही ये क्वेश्चन आया तो लोग क्या मतलब जनरली मैंने देखा उस साल कि ये बहुत डीप में क्वेश्चन आया था, ये सब कुछ जो भी है मैं उसमें नहीं जा रहा हूँ, लेकिन ये है कि उस दिन उस टाइम ये होता कि केरला में एक एलिफेंट में किसी ने बॉम्ब रख लिया था पेट में, तो वो ब्लास्ट एंड बॉल जो भी एनिमल एथिक्स थी वगैरह, वहाँ पे बहुत डिबेट चल रही थी कि ये बहुत गलत हुआ एंड ऑल, जो भी था वो गलत था, बट क्वेश्चन वहाँ से इंस्पायर हुआ। उन्होंने क्या किया, अब आपको क्या करना है, जब आप करंट अफेयर प्रिपेयर कर रहे हो, मैं एक सेपरेट वीडियो डाल दूंगा जो हमने 65 प्लस थीम्स डिस्कस करी है ना, उसके रिलेटेड ही आपको करंट अफेयर करना है, मतलब उसके बियॉन्ड नहीं जाना, उसके बियॉन्ड बहुत कम पूछेंगे वो लोग, रैंडमली करंट अफेयर नहीं पूछेंगे कि वेस्टर्न घाट में एक स्पीसीज मिली है बता दो नाम, यार कितनी हर दिन डिस्कवर हो रही है species, you can't remember all the things, UPSC don't want to ask you all such of, all such type of absurd question, they want you to know about these specific 65 to 70 themes कि आप उनको अच्छे से प्रिपेयर करके आ जाओ, स्पीसीज कौन से न्यूज़ में उसको अच्छे से देख के आओ। अब एलिफेंट पे इन्होंने क्या पूछा है, आपको क्या करना, फोर स्टेटमेंट है। पहला देखो, the leader of elephant group is a female, if you don't know, ठीक है, आपको नहीं पता, इसकी पॉसिबल वो रखो, डाउट में रखो, ठीक है, आपको क्लिक करना है कि ये डाउट है और ये श्योर हूँ। The maximum gestation period can be बाईस मंथ, आपको नहीं पता छोड़ो। An elephant can normally go on calving till the date of forty years only, ये एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, इसको आप हटा दो सीधा सेफली। तीन हट गया, तीन हट गया, now to पक्का सही है, और टू में पॉसिबिलिटी शो कर रहा है, ठीक है, गेस्टेशन पीरियड तक हो सकता है बाईस मंथ, मतलब कुछ ऐसा एक्सट्रीम नहीं है। अब आप सीधा आ गए हो कि आपको फोर्थ देखना ही नहीं है, मतलब इन दो पर्टिकुलर नहीं, फोर्थ देखना है सॉरी, लेकिन आपको आ, तीन, हाँ तीन गलत हो गया। अब आप आओ वन टू और टू फोर, जिसमें टू टू तो कॉमन है, मतलब ये पक्का सही है। अब क्या निकला आपको, हमेशा मतलब इन दोनों पोर्शन को, ये दो पार्ट से क्वेश्चन के, इन दोनों को साथ में लेके चलना है। आपने ये गलत कर दिया, ये गलत हो गए। अब आप ऑप्शन के थ्रू आए, दो पक्का सही है, दो को सही कर दिया श्योरिटी के साथ। इधर तुम लिखो जो सही हुए, इधर तुम लिखो डाउट्स वगैरह जो भी है। अब आओ तुम फर्स्ट और फोर्थ में। फर्स्ट क्या बोल रहा है, फीमेल होती है लीडर, ठीक है, हो सकता नहीं हो सकता। लेकिन फोर्थ क्या, among the states in India the highest elephant found in the Kerala. ये केरला में इंसिडेंट हुआ था। तो जनरली एकदम से बंदा क्या सोचेगा कि इंसिडेंट केरला में हुआ तो क्या पता केरला में होगा। अब ये पाम ऑयल का एक क्वेश्चन पूछा था कि जो पाम ऑयल हम लोग नेटिव है वो साउथ ईस्ट एशिया का है, क्योंकि हम लोग जनरली, अब इंडिया क्या करता है, मलेशिया और इंडोनेशिया से पाम ऑयल इंपोर्ट करता है, तो हमारा एकदम जो बेसिक जो कॉमन अंडरस्टैंडिंग वो सीधा जाएगी, हाँ हो सकता है, लेकिन नहीं है। आपको ये देखना, this is the factual statement, ठीक है। और फैक्चुअल स्टेटमेंट में UPSC हमेशा खेलती है, भले वो टी बोर्ड का हेडक्वार्टर हो, भले वो डब्ल्यू एच ओ में जो पी एम टू पॉइंट फाइव का वो इस बार क्वेश्चन आया था पी एम टेन और टू पॉइंट फाइव, या फिर कोई तानसेन की उपाधि हो, ये जितने भी क्वेश्चन हैं सारे जिसमें फैक्चुअल स्टेटमेंट है ना वो गलत है। यहाँ पे पॉसिबिलिटी पूरी गलत। और दूसरा देखो, मेरे को ये लग रहा है कि UPSC थोड़ी प्रोग्रेसिव है, उनकी लीडर फीमेल है तभी उन्होंने क्वेश्चन पूछा है जनरली। मतलब मेल होता तो वो क्वेश्चन क्यों देते हैं? आप सोचो, अगर उनका लीडरशिप मेल होती, मतलब लीडर जनरली होता है मतलब बाकी एनिमल्स में, तो वो लोग क्वेश्चन क्यों पूछते हैं? मतलब आप सोचो कि इस स्टेटमेंट देने का मतलब क्या था उनका, मतलब जो अगर वो अशोका को पूछ रहे हैं, या उन्होंने जैसे इस बार योग वशिष्ठा पूछा है अकबर का, इसके पीछे एक लॉजिक होता है। मतलब UPSC ऑलवेज मतलब थिंक इन प्रोग्रेसिव डायरेक्शन। अगर इसका आप खुद इस पर दिमाग लगाओ, मतलब क्वेश्चन सेटर का एक आप खुद क्वेश्चन सेट कर रहे हो, अगर उनका लीडर अगर मेल होता तो कोई इशू नहीं होता ना आपको, आप थोड़ा ना पूछते, मतलब ऐसा क्वेश्चन बनाते ही नहीं। उनके लीडर फीमेल है तभी आपने क्वेश्चन बनाया कि यार ये प्रोग्रेसिव चीज़ है कि वहाँ पे इंक्लूसिविटी हो रही है, इंडिया में एटलीस्ट हमारी सोसाइटी में नहीं हो रही तो उनकी सोसाइटी में हो रही है, मतलब इन्वायरमेंट में है इंक्लूसिविटी, उनकी जो लीडर है वो फीमेल है, ये प्रोग्रेसिव चीज़ है तभी UPSC ने पूछा है, गेटिंग that. और दूसरा ये है कि यहाँ पे अपना फैक्चुअल है और एक्चुअली वो I think Karnataka या आसाम में, कर्नाटका में, तो मेरा ये क्वेश्चन ऐसे ही निकला था कि ये फैक्चुअल है, यहाँ पे इस ये है अपना क्या बोलते हैं एक्सट्रीम है कि फोर्टी ईयर्स तक, और दूसरा ये लीनियंट है, ये तो अपने आप सही हो गया, और पहला है कि उन्होंने फीमेल थी तभी तो क्वेश्चन दिया। ये I think अगर आपने डिस्कवरी वगैरह इनसे अपडेट है तो आप ये क्वेश्चन ईजी हो जाता है, ठीक है। आ, फिर आओ आप क्वेश्चन में, ये वाला क्वेश्चन है, इन्होंने पूछा कावेरी बेसिन में प्रोटेक्टेड एरिया कौन कौन से हैं। अब आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन का देने का मेरा मकसद ये था कि इसके साथ ऑप्शन नहीं है, हाँ ये ऑप्शन है इसके। इस क्वेश्चन का देने का मकसद ये है कि जब भी आप नेशनल पार्क पढ़ो, कोई भी नेशनल पार्क, मेक श्योर कि वो कहाँ पे है। कोई अगर रिवर पढ़ रहे हो तो रिवर उस नेशनल पार्क से निकल रही है नहीं निकल रही है, उस नेशनल पार्क का कोई फ्लैगशिप स्पीसीज कौन सा है। ये क्वेश्चन देने का मेरा क्यों आइडिया था, जैसे उन्होंने एक वो क्वेश्चन दिया था लॉन टेल्ड मकैक 2013 का है, 14 का क्वेश्चन, उन्होंने एग्जैक्ट यही चीज़ दी थी। चार ऑप्शन दिए थे, केरला, एपी और तमिलनाडु और कर्नाटका।
कि जो लॉयन टेल्ड मकैक है वो किसमें नहीं है। यहाँ पे भी उन्होंने ऑड इवन आउट में एपी को बाहर निकाला था और यहाँ पे भी ऑड इवन आउट में एपी को बाहर निकाला है पापीकोंडा को। तो मतलब ये बस ऐसे ही मैंने दिया है कि आप ये भी समझो, आपको ये भी प्रिपेयर करना है कि जो भी नेशनल पार्क कहाँ पे है उनको सबको अब यहाँ से कावेरी बेसिन करना है तो आप गांडीकोटा वाले में कावेरी हटा देते हैं। जो कावेरी का बेसिन है, कावेरी पे जितने भी फॉल है, जितने भी कैन्यान्स वगैरह है या फिर जितने भी उन पे आइलैंड वगैरह है, शिवम सुंदरम वगैरह जो भी है इंपॉर्टेंट है वो देखना है। बाकी केरल कावेरी बेसिन कहाँ से निकलती है, जैसे कावेरी आंध्रा से निकलती है और गांडीकोटा जो इस बार क्वेश्चन पूछा था वो साउंड कर रहा है कि वो आंध्रा का होगा, तो आप कावेरी को सीधा हटा सकते थे। दिस इज़ हाउ मैंने कावेरी को हटाया था इस बार कि अपना नॉलेज भी कहीं ना कहीं काम करेगा, ठीक है। तो अब ये क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन दिया, ये बहुत एक्सट्रीम क्वेश्चन है, ये ऑलरेडी मैं टू टाइप की स्टेटमेंट क्वेश्चन में डिस्कस कर चुका हूँ, बट एक बार ही देखते हैं। In case of all the cereals, pulses and oil seed, the procurement of MSP is unlimited in any states. एक ही एक्सट्रीम, एक ही एक्सट्रीम और ऑल सीरियल्स, पहली चीज़ तो सब पे है ही नहीं, पहला स्टेटमेंट गलत। दूसरा देखो, in case of cereals and pulses the MSP is fixed in any state at level to which market price will never rise. आपको नहीं लग रहा है ये स्टेटमेंट बनाया हुआ है कि मार्केट प्राइस बढ़ेगी नहीं और तूने फिक्स कर दी है, ऐसे एमएसपी होती नहीं ना कैलकुलेशन। तो अब आपको क्या करना है कि एमएसपी जो प्रोसेस देखना है कि कैसे कैलकुलेशन होती है, कौन रिकमेंड करता है, कौन उसको फाइनल अप्रूवल देता है, कौन कौन सी क्रॉप्स वगैरह, दे कैन आस्क क्वेश्चन। और उन्होंने पूछा है 2018 में क्वेश्चन कि एमएसपी में कौन कौन सी क्रॉप्स है, ठीक है। कॉफ़ी करके एक दिया था, कॉफ़ी तुमको सेफली हटा सकते थे। आ, फिर आओ इसमें, अब देखो ये वर्ड एसोसिएशन का क्वेश्चन है कि इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, मतलब आप इंटरेस्ट को कितना कवर कर पा रहे हो, जो भी आपने लोन लिया उसका इंटरेस्ट कितना कवर कर पा रहे हो, ठीक है। अब आप ऑप्शन में जाओ, हमने डिस्कस किया था कि इकोनॉमी का क्वेश्चन है तो तीन की पॉसिबिलिटी लिस्ट है, अगर वो ब्रॉड क्वेश्चन नहीं है जैसे वो बॉन्ड यील्ड वाला क्वेश्चन कल डिस्कस किया था हमने, ठीक है। अब तुम आओ सीधा, it helps in understanding the present risk of a firm that a bank is going to give loan to. मतलब आप अगर किसी को लोन दे रहे हो और ये अगर आपको रेशियो पता है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो कि उस फर्म का, जैसे टाटा का है, तो टाटा को हम लोग अगर लोन देंगे तो जो उनका इंटरेस्ट कवरेज रेशियो उसके बेसिस पे हम लोग आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि टाटा डिफॉल्ट करेगा या नहीं करेगा, तो हम लोग उसको देंगे उसके बेसिस पे। तो ये बहुत बेसिक स्टेटमेंट है, लीनियंट है, मतलब ये उसकी तरह है कि प्रोबायोटिक्स हेल्प्स इन, जो एक बाईस में क्वेश्चन आया कि प्रोबायोटिक हेल्प करता है, तो करता है भाई हेल्प, इसीलिए तो दिया UPSC ने। तो ये जो पर्टिकुलर थीम है, जैसे ओशन मीन टेम्परेचर का था ऊपर कि ocean mean temperature helps in, तो this is the lenient statement, ठीक है। तो ये पहला हो गया। दूसरा देखो, it helps in evaluating the emerging risk of a firm that bank is going to give loan to. Same question है, मतलब सेम स्टेटमेंट है। यहाँ पे क्या दे रहा है कि प्रेजेंट रिस्क दे रहा है और दूसरा बोल रहा है इवेल्युएशन का emerging risk. Obviously present risk, अब जैसे आपने टाटा को लोन दिया, आपको पता है कि टाटा का जो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो वो कैसा है, और एक बैंक और लोन देना चाह रही है, जैसे एच डी एफ सी देना चाह रही है, तो एच डी एफ सी को पता है इतना है, तो उसको प्रेजेंट रिस्क भी पता है कि अगर टाटा को लोन देंगे तो कितना डिफॉल्ट कर सकता नहीं कर सकता, और फ्यूचर जो इमर्जिंग रिस्क आ सकती है वो भी पता है, क्योंकि टाटा इज़ लाइक एक वैल्यूएबल है, तो वहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि यार मतलब जो लोन देंगे वो डिफॉल्ट नहीं करेगा। तो ये दोनों स्टेटमेंट कॉम्प्लीमेंट्री और अपने आप में सप्लीमेंट्री, मतलब कोई अलग अलग नहीं है। आपको ये भी आइडेंटिफाई करना है, जैसे वियतनाम के क्वेश्चन में इस बार क्या दिया था उन्होंने, सर्विस सेक्टर ऐसे ही घुसा दिया था, मतलब क्वेश्चन उनको मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का देना था बट सर्विस सेक्टर घुसाया था, ठीक है, गेटिंग that, ये हो गया। अब देखो higher a borrowing firms level of interest coverage ratio, मतलब टाटा का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो बहुत अच्छा है, मान लो आप, आपने मतलब एग्जाम्पल में ये आप क्वेश्चन उसमें करना, मतलब जब आप पेपर दे रहे हो कि एक कंपनी ऐसी मान लो कि हाँ भाई टाटा का इंटरेस्ट इंटरेस्ट कवरेज रेशियो अच्छा है, मतलब टाटा जो लोन लिया है उस पर इंटरेस्ट कवर कर रही है, कवरेज मतलब आप कवर कर रहे हो। The verse is, यहाँ पे मैनिपुलेशन है, आपको हमेशा समझना है कि एक, एक स्टेटमेंट में मैनिपुलेशन कहाँ पे है। अब यहाँ पे कहाँ पे कर सकता था मैनिपुलेशन कि it does not help in evaluating, यहाँ पे क्या कर सकता था, it does not understanding in understanding. यहाँ पे स्कोप ऑफ इवैल्यूएशन था, इसमें स्कोप ऑफ इवैल्यूएशन कहाँ था, हायर पे हो सकता, ये तो कोई इवैल्यूएशन की बात नहीं क्योंकि ये स्टेटमेंट खुद अभी स्टार्ट हुआ है। यहाँ पे हो सकता है कि यहाँ पे ये लिखता है कि द बेस्ट इज इट्स या फिर the better is its ability to service debt. Actually आपको क्या करना है, इसका जहाँ पे स्कोप ऑफ मैनिपुलेशन है उसका ऑपोजिट लिखो, जैसे हमने पीछे किया था कि सेटिंग वो डबल बड्स वाला और सिंगल बड्स में, ठीक है, उसमें आप रिवर्स करके देखो, यहाँ पे रिवर्स करके देखो, अगर आपका इंटरेस्ट आपका कवरेज रेशियो अच्छा है, जैसे टाटा का अगर कोई लोन दिया है टाटा को और इंटरेस्ट रेट कवरेज रेशियो है अच्छा है, तो उसकी जो मतलब उसकी जो लोन वापस रिकवरी लेने की प्रोसेस है वो ऑब्वियसली अच्छी होगी, मतलब वर्स नहीं होगी। Getting that, this is the extreme statement. आपको पता है कि मैनिपुलेशन कहाँ पे स्टेट में, स्टेटमेंट में, वो आपको समझना है, पीवाई को देखना है, उसमें आपको पता चल जाएगा कि स्कोप ऑफ मैनिपुलेशन कहाँ पे है। ये क्वेश्चन ऐसे ही हुआ मेरा, ठीक है। अब एक और टू में कोई इशू नहीं है, ये हो गया। अब इस पे आओ, ये इसलिए दिया मैंने, जनरली मैंने देखा एक चीज़ कि जो सिक्स स्टेटमेंट होते हैं, जैसे इस बार नाइट्रोजन फिक्सिंग वो आया था क्वेश्चन कि कौन कौन से एनिमल है, ठीक है। पिछली बार दो हज़ार इक्कीस में एक क्वेश्चन आया था जो जो पोस्ट गुप्ता पीरियड में कौन कौन सी डायनेस्टी थी। तो सिक्स स्टेटमेंट में I have found कि वो लोग चार क्वेश्चन सही दे रहे हैं, मतलब चार स्टेटमेंट सही दे रहे हैं। तो आप एक बार ट्राई करना, जैसे ये है, आप खुद सोचो कि आपको दिया है कि बायोफ्यूल्स का दिया है और छः के छः स्टेटमेंट दिया, जनरली पॉसिबिलिटी कम है कि छः के छः सही हो, और उन्होंने बाकी स्टेटमेंट सारे चार के बनाए। ये आपको ऑप्शन के थ्रू खुद फाइंड आउट करना कि जैसे सेवन में क्या कर रहे हैं, फाइव दे रहे हैं, सिक्स में फोर दे रहे हैं, फाइव में थ्री दे रहे हैं, ठीक है, दो दो स्टेटमेंट हर में गलत कर रहे हैं, ठीक है, तीन में क्या कर रहे हैं, दो दे रहे हैं। आप समझो ये जो पर्टिकुलर ये है, इसको आप देखना खुद से करना, फाइव में पाँच, सात में पाँच दे रहे हैं, छः में चार दे रहे हैं, पाँच में तीन स्टेटमेंट दे रहे हैं, I don't know उनका एल्गोरिथम है या फिर वो लोग खुद कर रहे हैं। तीन में जनरली दो दे रहे हैं, दो में क्या दे रहे हैं ये लोग, एक दे रहे हैं और दो भी दे रहे हैं, एक तो अपना है ही जिंदाबाद। तो ये एक बारी पैटर्न आइडेंटिफाई करना, ठीक है। अब ये है, यहाँ से ये निकल जाता। अब चलो, अब क्या करना है, कोई भी क्वेश्चन आपको फेस वैल्यू पे नहीं लेना। ये बोल रहा है बायोडाइवर्सिटी का सेलोन फ्रेगमोथ आपको नहीं पता हो, कॉपर स्मिथ आपको नहीं पता हो, बारबेट ये भी आपको नहीं पता हो, ग्रे चिंड ये मिनीवेट ये भी नहीं पता हो, वाइट थ्रोटेड रेड स्टार्ट, ये थ्रोटेड, ये जो पर्टिकुलर टर्म है ना, ये हमने शायद वल्चर में भी देखा है कि रेड थ्रोटेड वल्चर या फिर ऐसा कुछ, ये टर्म है जो तुमने सुन रखी होगी, मतलब ये बर्ड्स के रिलेटेड है। मतलब आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन को मैंने क्यों दिया है, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने छोड़ दिया था ट्वेंटी में, लेकिन बाद में मेरे को रियलाइज हुआ क्यों छोड़ा था, क्योंकि मैंने पहले दोनों देखने के बाद ही I was like कि यार ये तो बिल्कुल नहीं पता है, मतलब छोड़ दो इनको। लेकिन आपको क्या करना, लास्ट तक जाना है। जो हिंट है ना वो UPSC I don't know कि वो लोग चाहते हैं कि तुम स्टेटमेंट पूरा अच्छे से पढ़ो। अगर मैं लास्ट तक गया होता तो क्या पता इतना सोच के वाइट थ्रोटेड मतलब ये रेड स्टार वगैरह, अब ये आपको पता नहीं होगा रेड स्टार क्या है, लेकिन आपको इतना पता है कि वाइट थ्रोटेड इससे रिलेटेड कुछ आपने टर्म सुनी हो बर्ड के रिलेटेड, तब आप जा सकते थे। और उस टाइम क्या हुआ था, I think conservatory migratory birds वगैरह है, सी एम एस जो है कन्वेंशन, उसकी वो हुई थी, मीटिंग हुई थी। तो I think ये जो बर्ड्स हैं उनको साइट्स में डाला है या ऐसा कुछ था, इसलिए उन्होंने क्वेश्चन दिया था। बट इस पर्टिकुलर क्वेश्चन देने का ये था कि आपको सब स्टेटमेंट देखनी है अच्छे से, ठीक है, तब जाके क्वेश्चन हो जाता। ये क्वेश्चन है, पाँच स्टेटमेंट है, हमने बहुत बार डिस्कस किया कि पाँच में आप सीधा तीन में आ जाओ। अब तीन में आने के बाद you get to know कि टू थ्री दोनों में, ठीक है। अब आप पाँच स्टेटमेंट में हमेशा देखना, UPSC क्या करती है, या तो कॉम्प्लीमेंट्री स्टेट बनाएगी या कॉन्ट्राडिक्टरी बनाएगी। जैसे वियतनाम वाला क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था पिछली बार कल ही, तो वियतनाम में उन्होंने क्या बोला था, पहले बोला था कि वो ग्लोबल वैल्यू चेन में इंटीग्रेट है, फिर बोला कि वो एक्सपोर्टेड इकोनॉमी है, तो ऑब्वियसली अगर एक्सपोर्ट लेड इकोनॉमी है तो वो ग्लोबल वैल्यू चेन में इंटीग्रेट तो होगी। तो ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री स्टेटमेंट है। अब यहाँ पे क्या है, कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट है, टू और फोर, मतलब या तो हॉट मिक्स आएगा या कोल्ड मिक्स आएगा। आपने क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं है, आप अभी तक ऑप्शन के बेसिस पे खेल रहे हो। अब आप क्वेश्चन पढ़ोगे, इन्होंने बोला है कि इन्वायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी, तो अगर आप थोड़ा सा वो करो कि अगर कुछ हॉट होगा मतलब उस टाइप से related, there might be chance कि कुछ ग्रीन हाउस गैस एमिशन होता हो, या फिर मतलब वो जो ये रोड के उसमें दिया है कि अगर तुम्हें रोड कंस्ट्रक्शन करना हो रूरल रोड, तो प्रोबेबिलिटी है कि हॉट वाले में कुछ इशू होगा, आपको श्योर नहीं पता हो, और कोल्ड वाले में हो सकता हो मतलब नहीं इशू हो, आपको नहीं पता है, बट आप सीधा इसमें आओ, मतलब टू थ्री श्योर सही है। ये जो अपनी टेक्निक्स है उसके बेसिस पे you are came to know the you came to know that कि टू थ्री पक्का चाहिए, टू थ्री पक्का चाहिए मतलब उसके साथ फोर तो आएगा ही नहीं ना, टू और फोर तो कॉन्ट्राडिक्टरी है, मतलब वो सिमिलर स्टेटमेंट में होंगे ही नहीं, आप इसको भी हटा दो, गेटिंग that, मतलब जहाँ पे हॉट आएगा वहाँ पे कोल्ड नहीं आएगा ना, दोनों तो सस्टेनेबल नहीं होंगे आपके थोड़े मतलब उस लॉजिक के बेसिस पे। इन्होंने बोला इन्वायरमेंटल सस्टेनेबल कौन सी है, या फिर कोल्ड मिक्स टेक्नोलॉजी होगी या फिर हॉट मिक्स होगी, ठीक है, तो ये हटा दो, थ्री जिसमें दोनों सेम नहीं आ सकते, टू और फोर, ये हट गया। और अगर आपको थोड़ा और डायरेक्टली नहीं जाना है कि भाई देखना है थ्री, जैसे वियतनाम वाले क्वेश्चन में क्या था, तीन एक ही स्टेटमेंट में था, पाँच में तीन, ठीक है, आप सीधा जा सकते थे, लेकिन डायरेक्टली मत जाओ, एक बार आप टेली कर लो, मतलब ऐसे ब्लाइंडली नहीं करना है, आप एक बार श्योर शॉर्ट करो। अब Portland cement, Portland cement you know कि वो सस्टेनेबल नहीं है, आप सीधा हटा दो, मतलब क्वेश्चन हमारा अपनी टेक्निक के बेसिस पे हो रहा है। आ गया आंसर आपका ये। अब ये कितना क्वेश्चन ईजी है, आपको बस ये आइडेंटिफाई करना है। ये आइडेंटिफाई मैंने किया था कि वो ये कोल्ड मिक्स और हॉट मिक्स अलग अलग है, मतलब दोनों और दोनों। ये है बायोचार, तो बायो के रिलेटेड जो भी टर्म्स न्यूज़ में हो, जैसे इस बार बायोफिल्म था, प्रोबायोटिक था, पिछली साल बाई बीस में ये पूछा है, उससे पहले बायो के रिलेटेड उन्होंने सब पूछ रखा है, जो भी बायो न्यूज़ में, ठीक है। यहाँ पे पॉसिबिलिटी शो कर रहा है कि bio can be used by when biochar is the part of growing medium, it promotes the growth of nitrogen fixing micro organism. इस बार इन्होंने माइक्रो ऑर्गेनिज्म यहाँ पे दिया था और फिर इस बार क्वेश्चन दिया था प्लांट्स का। तो जो नाइट्रोजन फिक्सिंग चीज़ें हैं वो UPSC के लिए फेवरेट है, मतलब क्वेश्चन यहीं से उठा। अगर आप थोड़ा सर्च करते हैं कि माई नाइट्रोजन फिक्सिंग क्या है, कौन कौन से प्लांट्स करते हैं, कौन से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स करते हैं, तो वो आपका क्वेश्चन इस बार बन जाता, 2022 में आया था, ठीक है। फिर देखो, when biochar is the part of growing medium it enables the growth medium to retain the water for longer time. ये भी पॉजिटिव स्टेटमेंट है, सपोर्ट कर रहा है, ये भी पॉजिटिव स्टेटमेंट है, पॉसिबिलिटी सपोर्ट कर रहा है, ये भी पॉजिटिव स्टेटमेंट है, ठीक है। तो इसमें कुछ ऐसा कुछ है नहीं कि बायोचार भाई बायोचार होगा तो मतलब कांट या नो या ओनली, कुछ एक्सट्रीम नहीं है, ये बहुत लीनियंट स्टेटमेंट है तीनों। और बायोचार है मतलब कुछ प्रोग्रेसिव है, बायो से बना हुआ है, मतलब कुछ उससे रिलेटेड है, नेचुरल है, तो उससे तुम टैली करके ये सोच सकते हो कि हाँ भाई जो भी चीज़ इससे रिलेटेड होगी, जैसे कल को आए बायोटेक्नोलॉजी, तो उसमें जो पॉजिटिव चीज़ें होंगी वो सही होगी, मतलब जो पॉसिबिलिटीज हो कर रहा है, जो इन्वायरमेंटली सस्टेनेबल होगी, और इन तीनों में है, तो आप इसको सीधा ही सही कर सकते थे, ठीक है। फिर ये है, एक चीज़ मैंने आइडेंटिफाई करी, आप सब इन चीज़ों को नोट डाउन करते जाना, ठीक है, मैं आपको हिंट भी दूंगा। एक तो रेवेन्यू के रिलेटेड, एक आपका इकोनॉमी से रिलेटेड। जो ये टर्म पूछ रहे हैं ना, जनरली या रिलीजन, मैंने फाइंड आउट किया है कि अराउंड मतलब मोस्ट ऑफ दी जो टर्म आती है वो इकोनॉमी के रिलेटेड आती है, मतलब revenue is the part of economy, economy के रिलेटेड आती है। कुछ टर्म्स रिलीजियस रिलेटेड आती है, जैसे परामिता है। कुछ टर्म्स ये रेवेन्यू के रिलेटेड है, रेवेन्यू मतलब लैंड वगैरह उनसे रिलेटेड कुछ भी पूछ सकते हैं, या उनकी लैंड का कुछ पूछ लिया नाम क्या था, या फिर जमींदार जागीरदार जैसे उन्होंने पूछा था मिरासदार करके, बीस में ही आएगा क्वेश्चन आगे, ठीक है। तो ये मैं डिस्कस करूँगा। तो आपको क्या करना है कि अगर आपको इकोनॉमिक टर्म से रिलेटेड कुछ ऑप्शन में दिखा है ना, तो गो फॉर it, मतलब अगर आपको लास्ट में रिस्क लेना हो, ये लास्ट रिजॉर्ट है, क्योंकि इकोनॉमी थोड़ी फेवरेट है उनकी, जैसे इस बार फणम दिया था, तो फणम आप ही देखो, अगर आप एग्जामिनर कोई क्वेश्चन दे रहा है, मतलब मान लो आप एग्जामिनर हो, उसमें उन्होंने पता है ऑप्शन क्या दिए थे, ऑर्नामेंट, क्लोथ। तो हिस्ट्री में क्लोथ की क्या इंपॉर्टेंस है, आप सोचो, मतलब आप एग्जामिनर के माइंड ऑफ से सोचो कि ऑर्नामेंटल और क्लोथ की हिस्ट्री में इंपॉर्टेंस है या फिर कॉइन्स की है, मतलब इन तीनों को वेटेज करो आप, मतलब आप खुद सोचोगे कि यार coins are the most important thing in the deciphering the history, cloth और ornamental is not that such important, right. तो उसके बेसिस पे तुम जा सकते हो कि हाँ भाई फणम मतलब एक कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ है तभी UPSC ने पूछा है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका सही हो सकता था, ये क्वेश्चन निकला भी था मेरा इसी के बेसिस पे कि वो लोग इकोनॉमिक टर्म्स पूछ रहे हैं और ऊपर से जो फोर ऑप्शन है उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो वही पूछेंगे ना। अब कपड़े तो बहुत कल मिल जाएंगे, वो कपड़े का नाम ऐसा थोड़ा ना होगा, मतलब आप सोचो कि कपड़े का नाम तुमने सुनना सुना है, ऐसा कहीं सुना है कपड़े का नाम, या कोई ऑर्नामेंट का नाम सुना हो हिस्ट्री में, लेकिन सिक्के के नाम तो आपने सुना है ना, तो उसके बेसिस पे आप टिक लगा सकते हैं। इसमें मैंने क्या किया, ये तीन टाउन से घंटासाला थे, कंदूरा और चौल। अब इसमें क्या था, I don't have any idea, मतलब कुछ भी नहीं था, लेकिन इतना था कि ये लोग पोर्ट्स का क्वेश्चन पूछते हैं, जैसे काकिंदा का पूछा है उन्होंने 2017 में, क्या पता ये क्वेश्चन वहीं से इंस्पायर्ड हो। तो मुझे लगा कि कैपिटल तो किंगडम की ऐसा कहीं सुना नहीं है, घंटा सोल का दूरा वगैरह। ये ये भी क्वेश्चन मेरे को इतना इंपॉर्टेंट लगे, लगा कि भाई places of executive stone art and कभी सुना ही नहीं था। इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट पिलग्रीमेज सेंटर ये भी कहीं कहीं देखा था बट ये तीनों नाम नहीं सुने थे। तो प्रोबेबिलिटी मेरे को लगे कि पोर्ट्स हो सकते हैं, क्योंकि पोर्ट इकोनॉमी के सेंस में भी है। Trading is the one of the important thing in economy ठीक है? फिर वो लोग इकोनॉमी का पूछ भी रहे थे तो मैंने ए ही लगाया और ए फॉर्चुनेटली सही था। इस बार फणम में भी चार ऑप्शन रैंडम थे, एक सही था कॉइन वाला, वो टिक किया, वो भी सही था। तो आपको क्या करना, ये सारा इंट्यूशन आएगा। जितने बार आप पी वाई क्यू देखोगे, आपको लगेगा, आप देखना कि उन्होंने इकॉनमी के रिलेटेड टर्म्स पूछी है। तो देर आर हाई चांस कि वो लोग कल को इकॉनमी के रिलेटेड टर्म्स पूछ सकते हैं। लेकिन ऐसे भी कुछ इस बार जो कुलानदार वो पूछा था, वो रैंडमली पूछ लिया। तो रैंडम के चांसेस है बट इकॉनमी के टर्म ज़्यादा पूछ रहे हैं। अगर आपको इकॉनमी का कहीं लगे तो go for the economy rather than going for other option ठीक है? ये ज़ीरो टिलेज वाले फिर से क्वेश्चन आ रहे हैं, पता नहीं। हाँ ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है। ये क्वेश्चन मैंने क्यों दिया है? क्योंकि अब ये क्वेश्चन बहुत रैंडम है, इतना आप प्रिपेयर नहीं कर सकते हो, लेकिन आप पीस ऑफ माइंड के साथ सोचोगे ना, ये क्वेश्चन निकल जाएगा। अब आप देखो, आपको सबसे पहले निकालना है जो रैंडम है, रैंडम मतलब वल्नरेबल स्टेटमेंट है। आप दूसरे पे आओ सीधा। The percentage share of rural areas in the workforce steadily increase. पहली चीज़ तो वो बोल रहा है steadily increase, steadily increase extreme statement है। दूसरा बोल रहा है रूरल एरियाज में जो परसेंटेज है वर्कफोर्स का, ये रूरल एरियाज में तो वर्कफोर्स डिक्रीज हो रही है ना, इंक्रीज कहाँ हो रही है, एम्प्लॉयमेंट कहाँ बन रहा है जो भाई इंक्रीज हो रही है। मतलब पहला तो दोनों टाइप से गलत है, मतलब जो दूसरा स्टेटमेंट, दूसरा हटा दो, दूसरा हटा दो। अब देखो जैसे ही आपने एक किया ना, आपको टेली करना है, मतलब आपको ओनली क्वेश्चन के बेसिस पे नहीं खेलना है, आपको ऑप्शन और क्वेश्चन को दोनों को कॉम्प्लीमेंट बना के क्वेश्चन निकालना है। जैसे ही आपको दो पता चला कि ये भाई पूरा वो है एब्सर्ड स्टेटमेंट है, एक तो रूरल एरियाज में वर्कफोर्स ऑब्वियसली डिक्रीज होगी, इंक्रीज नहीं होगी, मतलब ऐसा कुछ हमने कुछ आ, मतलब कोई तोप काम नहीं किया कि एकदम से एम्प्लॉयमेंट बढ़ गया हो। ये हटा दो, ये हटा दो, थ्री पक्का है, फोर पे आ जाओ। फोर क्या बोल रहा है, the growth rate in the rural employment decreased. यार ऑब्वियसली तुम खुद सोचो कि एम्प्लॉयमेंट रेट डिक्रीज हो रही है ना, कब एम्प्लॉयमेंट इतना बढ़ गया, कितने डेटा आ रहे हैं कि एम्प्लॉयमेंट डिक्रीज हो रहा है, स्पेशली रूरल एरियाज में जहाँ पे तो पॉसिबिलिटी नहीं है, मतलब बहुत कम पॉसिबिलिटी है एम्प्लॉयमेंट की। तो ये स्टेटमेंट बहुत लीनियंट है। अब आपको समझ आया ना, फोर्थ स्टेटमेंट बहुत लीनियंट है और ये एक्सट्रीम है, ये उसका उल्टा स्टेटमेंट है, मतलब ये स्टेटमेंट दोनों कॉन्ट्राडिक्टरी है। गेटिंग that? ये ये भी आपको समझना है, जो फोर फाइव स्टेटमेंट का क्वेश्चन है ना, उसमें कॉन्ट्राडिक्टरी और कॉम्प्लीमेंट्री स्टेटमेंट होंगे। एक पेटेंट वाला क्वेश्चन दिया था 2019 में, वो क्वेश्चन कॉन्ट्राडिक्टरी था उसमें, आप देख लेना। वियतनाम वाला क्वेश्चन था, क्वेश्चन मैन्युफैक्चरिंग का देना था, दिया सर्विस सेक्टर का। इसमें एक्चुअली जो ग्रोथ है, ग्रोथ रेट है रूरल एम्प्लॉयमेंट की, वो डिक्रीज हुई है। ये स्टेटमेंट बहुत लीनियंट है कि यार रूरल एरियाज में डिक्रीज हुई है, अर्बन में अगर बोलता तो हम लोगों को थोड़ा सोचना पड़ता। वो लोग स्टेटमेंट ही ऐसे देते हैं ना, स्टेटमेंट ही जो आपसे बने। In rural areas the growth in the non farm has increased. ये फार्मिंग सेक्टर में नहीं बोल रहा है, नॉन फार्मिंग सेक्टर में। अगर आप गवर्नमेंट को देखो पिछले छः साल साल से, मतलब जो भी जब से मोदी गवर्नमेंट आई है और उससे पहले भी जो एलाइड सेक्टर है उस पर ज़्यादा फोकस हो रहा है, क्योंकि वो वुमेन एम्पावरमेंट भी कर रहा है, इंक्लूसिव भी है, सस्टेनेबल भी है, उससे इनकम भी बढ़ रही है, क्योंकि एग्रीकल्चर क्या है, मोर ऑफ डिपेंडेंट है, वो इतना डिपेंडेंट नहीं है। गेटिंग that? तो ये स्टेटमेंट ऑटोमेटिकली सही है, आप समझो मतलब इस टाइप के क्वेश्चन को। इससे ये क्वेश्चन अपने आप स्टेटमेंट गलत हो गया कि वर्कर प्रोडक्टिविटी Increase in urban area while it decrease in rural area. आपको ख़त्म, आपको देखना ही नहीं इस स्टेटमेंट को। आपको दूसरा देख लिया, दूसरे के बेसिस पे आप आगे हो कि थ्री फोर पक्का सही है, मतलब थ्री फोर में से एक सही निकालना है, तीन पक्का सही है, फोर्थ निकाल दो, ग्रोथ रेट ऑब्वियसली मतलब डिक्रीज हुई है रूरल एरियाज में, लेकिन वो नॉन फार्म में इंक्रीज हुई है। यहाँ से आपको ये आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि ये नॉन फार्म का एक स्पेसिफिक चीज़ पूछ रहा है, यहाँ पे ब्रॉड पूछ रहा है, तो ब्रॉड के घटने के ज़्यादा चांस है, लेकिन एक कंपोनेंट के बढ़ने के कम चांस है, अ, मतलब घटने के कम चांस है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन ऐसे हो जाता है। इस क्वेश्चन को दोबारा देखना आपको, मतलब इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे और निकालने पड़ेंगे, ठीक है। अब ये क्वेश्चन बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि देखो वॉयेजर टू और न्यू होराइजन्स का आपने पढ़ा होगा, मतलब ये ऑलरेडी लॉन्च्ड हो चुके हैं, ठीक है। अब आप इस क्वेश्चन, इस स्टेटमेंट को पढ़ो, इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना। The experiment will, मतलब ये जो पर्टिकुलरली स्पेसक्राफ्ट है, जो भी एक्सपेरिमेंट है, वो अभी लॉन्च नहीं किया गया है। पहला दूसरा सीधा हटा सकते हो। क्या इश्यू है आपको इसमें, आप सोचो, मतलब ये तो दोनों ऑलरेडी एक इस, इस पर्टिकुलर एक वर्ड के बेसिस पे आपने दोनों हटा दिए कि यार ये तो बहुत पहले लॉन्च हो चुके थे, ये तो अभी नहीं है, ठीक है। अगर थोड़ा बहुत आपको पता हो तो लीजा पाथफाइंडर भी 2016 तक से 17 तक I think उसको टर्न ऑफ कर दिया था, ये इसका काम हो गया था, बस एक ही बचा है। मतलब आपको इतना थोड़ा बहुत अगर आपने बेसिक ग्रेविटेशनल वेव्स के रिगार्डिंग अगर क्वेश्चन पढ़ा हो थोड़ा बहुत भी, तो आपको पता है कि लीजा पाथफाइंडर ऑलरेडी अपना काम कर चुका है, 18 में या 17 में अराउंड उसने अपना ऑपरेशन करना बंद कर दिया है। तो इस पर्टिकुलरली will के बेसिस पे ये क्वेश्चन मेरा ऐसे ही निकला था, ठीक है। और दूसरा एक चीज़ और देखो, अभी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का क्या तरीका है, एक तो आपको क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, डरना नहीं है, हर चीज़ देखनी है कि एक्सपेरिमेंट will मतलब अभी लॉन्च नहीं हुआ, उसके बेसिस पे ये हट गए। दूसरा है कि ये दोनों स्टेटमेंट सिमिलर है, लेवांट हमने डिस्कस किया था बीस बाईस वाले पेपर में, फिर हमने वो डिस्कस किया था रामानुज वाला क्वेश्चन, मतलब ऑप्शन सिमिलर है, ठीक है, इसमें भी ऑप्शन सिमिलर है कि लीजा लीजा, ठीक है, सिमिलर हो गए। अब आप तुम आओ इसमें क्वेश्चन में इवॉल्व, मतलब वो इवॉल्व हो रहा है तभी तो वो एक्सपेरिमेंट करेगा ना, मतलब जाएगा, गेटिंग that. तो ये सब कुछ कॉम्प्लीमेंट्री है डी ऑप्शन के साथ, कि एक तो वो विल बोल रहा है, ये दोनों हट गए, फिर बोला लीजा पाथफाइंडर सीधा ही हट गया। अगर आप विल को नहीं आइडेंटिफाई करते तब ये क्वेश्चन गड़बड़ हो सकता था। फिर भी आप इसको हटा सकते थे कि ये दोनों सिमिलरिटीज़ में, फिर आपको दोबारा पढ़ना पड़ता कि एक्सपेरिमेंट इंपॉर्टेंट होगा तभी तो इन्होंने पूछा ना। लीजा पाथफाइंडर पूछते तो अठारह या उन्नीस के पेपर में पूछते, अब थोड़ा ना पूछेंगे जब वो हो गया ऑपरेशन। मतलब अब जैसे अब मार्स ऑर्बिटर मिशन है अभी नहीं पूछेंगे, वो जब हुआ था चौदह पंद्रह में तब पूछेंगे, अब नहीं पूछेंगे क्योंकि अब वो हो गया है। मतलब अब जैसे गगनयान पूछेंगे। आप एक, एक UPSC का वो भी समझो, आप पैटर्न मतलब तरीका समझो। अगर आप कोई क्वेश्चन दे रहे हो, जैसे आप एग्जामिनर हो, आप मॉम का क्वेश्चन नहीं दोगे, चंद्रयान वन का क्वेश्चन नहीं दोगे, आप अभी दोगे गगनयान का क्वेश्चन, गेटिंग that. तो ये तीनों उसके बेसिस पर हट जाते हैं, लेकिन उसके लिए आपको लीजा पाथफाइंडर का पता होना जरूरी है। अगर ये नहीं पता है तो will say ये आइडेंटिफाई कर दो कि इवॉल्व है, ठीक है। ये क्वेश्चन है, ये साइंस एंड टेक का है, ठीक है, can be, can be, can be, ठीक है। तो ये इसकी पॉसिबिलिटी है होने सही की, ठीक है। अब और एक चीज़ और मैं बताना था कि ये क्वेश्चन इन्होंने 2017 में वो दिया था, इवॉल्व लीजा का दिया था कि ये क्या है, ई लीजा करके एक क्वेश्चन था, आप जाके टैली करना इसको 2017 के क्वेश्चन में था, तो वही सेम ऑप्शन से क्वेश्चन बनाए, ठीक है। 2020 वाले central ground water authority same एक ऑप्शन से क्वेश्चन बनाए पूरा 2022 में, ठीक है। अब आप आओ इसमें आई ए ई ए सेफ गार्ड, आपको नहीं पता, लेकिन आपको इतना पता है कि जो आई ए ई ए है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एसोसिएशन, वो एटॉमिक मतलब कुछ न्यूक्लियर के रिलेटेड होगा, you know that, मतलब उसके बेसिस पे इतना तो आपसे हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको इतना पता होगा कि ये बॉडी क्यों बनी है, ठीक है। अब सेफ गार्ड कर रहा है मतलब वो या फिर तो मतलब कुछ सर्विलेंस कर रहा होगा या मॉनिटरिंग कर रहा होगा या असेसमेंट कर रहा होगा, मतलब कुछ ना कुछ उसका कोई प्रोटोकॉल होगा जो इससे रिलेटेड होगा। आपने ये जो गिवन है एग्जाम में वो फाइंड आउट कर लिया, ठीक है। अब आप आओ क्वेश्चन में, ये इंडिया में बोल रहा है। अब क्वेश्चन पर पढ़ो कि वाई इंडिया, इंडिया में क्यों है कि कुछ जो कुछ न्यूक्लियर रिएक्टर है वो आई ए ई ए के सेफ गार्ड में, मतलब सेफ गार्ड में आप मीनिंग समझ गए हो कि न्यूक्लियर रिलेटेड से कुछ होगा। अब तुम आओ कि some use uranium and others use thorium. पहली बात इंडिया में दोनों पे है ही नहीं, किसी एक, एक जो पर्टिकुलरली मिनरल है उसी के बेसिस पे जो अपना न्यूक्लियर सिस्टम है वो काम कर रहा है, पहला हटा दो। सम यूज इंपोर्टेड, इंपोर्टेड कर ही नहीं रहे हैं अपन, ठीक है, ये हटा दो। डोमेस्टिक सप्लाईज, ठीक है, ये एब्सर्ड स्टेटमेंट है। Some are operated by foreign, यार तुम न्यूक्लियर को कैसे फॉरेन के हाथ में दे सकते हो। Some are state owned and others are privately owned, हाँ सॉरी ये हट गया, डी हट गया, आ, यहाँ पे मैंने एक मिस्टेक करी है, एक सेकेंड, हाँ ये गलत है। Some use, some are state owned, क्योंकि स्टेट ओन्ड तो ऑब्वियसली नहीं है, अरे सॉरी स्टेट ओन्ड है बट प्राइवेटली ओन्ड नहीं है। आपका न्यूक्लियर प्लांट कैसे मतलब प्राइवेट के हाथों में दे सकते हो, this is the strategic sector है, आप उसको दे ही नहीं सकते हो प्राइवेट हाथों में, तो ये डी गलत हो गया। सी देखो, some are operated by foreign, यार फॉरेन एंटरप्राइजेज को तुम थोड़ा ना इतना क्रिटिकल इंफ्रा इंफॉर्मेशन स्ट्रक्चर एक दे सकते हो किसी दूसरे के हाथों में, विदेश के हाथों में, क्या पता कल को वो बम उड़ा दे, ठीक है, ये दोनों तो एब्सेंट है, ठीक है। अब आओ some use uranium and others use thorium, ठीक है, आपको नहीं पता हो लेकिन आपको इतना तो पता है जो अपने न्यूक्लियर रिएक्टर है वो एक मिनरल पे काम कर रहे हैं, ठीक है। अब आप एक बी में देखो, ये बोल रहा है कि आई ए ये सेफ गार्ड करती है, some use imported uranium and others use domestic supplies. तुम किसी से यूरेनियम इंपोर्ट कर रहे हो ना, तभी तो ये आई ए ये सेफ गार्ड करेगी। अब आप इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को समझो, मैंने पहले गलत बता दिया था कि फास्ट फास्ट में, बट आप इसको समझो। अब तुम किसी से, जैसे ऑस्ट्रेलिया से इंडिया ने यूरेनियम का कोई पैक्ट किया है, तो ऑस्ट्रेलिया क्या करेगा, आई ए ई को ये बोलेगा कि भाई अगर तुमने ऑस्ट्रेलिया से लिया है ना तो हम लोग मॉनिटर करेंगे कि तुम न्यूक्लियर बॉम्ब तो नहीं बना रहे हो, तुम एनर्जी ही बना रहे हो, गेटिंग that. तो this is how you need to understand. ये क्वेश्चन मुझे बिल्कुल एग्जैक्ट कोई आइडिया नहीं था कि आई ए ई है। First I break this then this, फिर हम इसमें आए ऑप्शंस में कि यार ये पहला ऑप्शन तो अपसेट है, ऐसा इंडिया में है ही नहीं, ठीक है। दूसरा गलत है कि फॉरेन के हाथों में क्यों दे देंगे, ठीक है, state owned private owned, state owned ये सारा प्राइवेट ओन्ड है ही नहीं, खत्म। तो इंपोर्टेड कर रहे हैं तभी तो दे रहा है ना। कल को तुम अब जैसे अगर तुम ईरान को जैसे न्यूक्लियर दे रहे हो, मतलब सॉरी ये यूरेनियम या थोरियम दे रहे हो कुछ भी, तो हम लोग आई ए ई ए एक बॉडी है जो उनके एडिशनल प्रोटोकॉल्स भी हैं, वो सेफ गार्ड करती है, वो मॉनिटर करती है, असेसमेंट करती है, वो कहीं बम तो नहीं बना रहा हूँ, ये आपने सुना होगा न्यूज़ में रहता है बहुत, ठीक है।
ये हो गया क्वेश्चन। ये सेम क्वेश्चन एक 2017 में दिया था। 17 में I think जो एडिशनल प्रोटोकॉल है उसके बारे में बात करी थी कि एडिशनल प्रोटोकॉल क्या करता है। अगर आपने बेसिक भी उससे गूगल किया होता ना, ये क्वेश्चन बन जाता। और ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, ऐसे भी बन जाता है। इन्होंने बोला ना यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन को पढ़ना, in India why some nuclear reactor, मतलब आपको इंडिया के न्यूक्लियर रिएक्टर के रिगार्डिंग देखना है, ठीक है। ये हो गया। ये बोल रहा है पीसीवी की वैक्सीन की बोल रहा है, ठीक है। साइंस एंड टेक का हमेशा साइंस एंड टेक में डायरेक्ट तुक्का नहीं मार देना कि डी का डी सही है, ऐसे नहीं जाना, आपको पहले देखना है। देखो थर्ड में देखो, these vaccine has not side effect. यार किसी भी चीज़ का ऐसा है नहीं इंडिया में साइड इफेक्ट नहीं होगा, और दोनों लीनियंट है पहले दूसरे, ठीक है। अब ये देखो डी इसका बोल रहा है, हाँ ड्रोन्स टेक्नोलॉजी का, ठीक है। तीनों बहुत वो है लीनियंट स्टेटमेंट है कि पेस्टिसाइड तुम स्प्रे कर सकते हो, आ, जो वॉल्केनो का क्रेटर है उसको इंस्पेक्ट कर सकते हो ऊपर से, ठीक है, और collecting breath samples from the D analysis हो सकता है, इसकी कोई वो नहीं है। पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर, अब देखो इसको मैंने क्यों दिया, अगर आपको कुछ भी नहीं पता हो, जैसे हमने पीछे डिस्कस किया था पोर्ट वाला क्वेश्चन, आपको इतना पता है कि पोर्ट उनकी थीम एक फेवरेट है और इकोनॉमिक टर्म उनकी फेवरेट है। जैसे एक कल्याण मंडप का क्वेश्चन 2020 में आया था, सॉरी 2019 में, उसमें उन्होंने विजयनगर दिया होता ऑप्शन में। तो ये भी एक, एक पैटर्न है कि अगर आपको कुछ भी नहीं पता और आपको जैसे अशोक का क्वेश्चन हर साल दे रहे हैं, मतलब हर ऑल्टरनेटिव ईयर पे, और उन्होंने अशोक का एक इंस्क्रिप्शन का क्वेश्चन 20 में पूछा, आगे आएगा। आपको इतना पता है कि यार ये थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर वो क्वेश्चन में मेंशन हो ना तो उस पर सोचो कि यार इसके रिलेटेड हो सकता है कल्याण मंडप, ठीक है। अब आप देखना UPSC हमेशा हेल्थ एंड एजुकेशन से स्कीम पूछती है, उसके बियॉन्ड अभी तक नहीं पूछा है कोई भी क्वेश्चन। आपको ये पता होना चाहिए कि किस सेगमेंट से वो लोग किस टाइप के क्वेश्चन पूछ रहे हैं, ठीक है। तो हट गया फूड सेफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर, अब फूड सिक्योरिटी से वो लोग क्या पूछ रहे हैं, एनएफए से पूछ रहे हैं, एमएसपी पूछ रहे हैं, ठीक है, ये सारी पॉलिसीज एक्ट वगैरह पूछ रहे हैं, लेकिन ये इंफ्रास्ट्रक्चर के रिलेटेड कुछ पूछा नहीं है, नहीं पूछ रहे हैं जनरली, ठीक है। ये दोनों आप तुम ऐसे लॉजिक से हटा सकते हो। अब डी में जाओ, telecommunication and transportation infrastructure, transportation और टेलीकम्युनिकेशन से अभी तक तो कोई ऐसा क्वेश्चन पूछा नहीं है। कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज पूछ रहे हैं, जैसे इस बार भी शॉर्ट रेंज टेक्नोलॉजी वगैरह पूछी थी, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर के रिलेटेड बात नहीं कर रहे हैं। लेकिन आपको इतना पता है कि जो साइबर सिक्योरिटी है वो इनके लिए बहुत फेवरेट है, मतलब वो प्रोमिनेंट थीम है। तो इस आइडिया के बेसिस पे आप ए को चूज़ कर सकते हो कि आपको पता है इफ कि साइबर सिक्योरिटी इन्होंने ऑलरेडी वन्ना कराई वगैरह ये क्वेश्चन दे रखे हैं, बीस में एक क्वेश्चन और साइबर सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर क्वेश्चन दिया था, तो आप इस थीम को भी थोड़ा बहुत ध्यान रखना। और दूसरा ये भी है कि आपको कुछ भी नहीं आ रहा हो लेकिन थीम हो, जैसे इस बार क्वेश्चन आया था वो इक्कीस में क्वेश्चन आया था गांधी जी का, कोई गांधी जी ने बुक लिखी थी, आपको इतना पता होना, इतना पता हो बस माइंड में रखो कि ये जो सिक्सटी फाइव सेवेंटी थीम है ना, ये भी कहीं अगर आपको ऑप्शन में मिले तो लास्ट रिजोर्ट में आप उन ऑप्शन में टिक कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया। आ, ये देखो हमने एक चीज़ डिस्कस करी, पहली तो राइस बहुत इंपॉर्टेंट है उनके लिए, ये I think cropping pattern था फोर्थ या फिफ्थ क्वेश्चन है, हर साल पूछ रहे हैं। राइस इस बार फिर पूछा है 2022 में, ठीक है। एक 2022 में हमने एक क्वेश्चन डिस्कस करा था बॉन्ड प्राइस का कि वो इन्फ्लुएंस किससे होती है, यहाँ पे भी यही बोल रहे हैं ना अफेक्टिंग, मतलब जो फैक्टर कौन से, तो इसमें जनरली हर फैक्टर होगा, एमएसपी भी होगा, गवर्नमेंट ट्रेडिंग भी होगा, क्या पता गवर्नमेंट ट्रेड करके उसको स्टॉक कर दे, ठीक है, गवर्नमेंट स्टॉक पोलिंग सेम बात कर रहे हैं, ठीक है, कंज्यूमर सब्सिडीज, सब्सिडी दे रहा है तो क्या पता ज़्यादा बंदे मतलब राइस को खाना स्टार्ट कर दे, ठीक है। तो ये फैक्टर्स अफेक्ट करेंगे सबको, ये समझ रहे हो, इस पर्टिकुलर वर्ड का मीनिंग समझो, तब जाके ये क्वेश्चन आपका निकलता। और ये क्वेश्चन सारे कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, इसमें डरना नहीं है, ठीक है। किसान क्रेडिट कार्ड है, अब इन्होंने बोला शॉर्ट टर्म, आपको ध्यान क्या रखना, शॉर्ट टर्म। शॉर्ट टर्म में बस एक ही चीज़ देखो, पहली चीज़ है पाँच स्टेटमेंट का क्वेश्चन है, अपनी ट्रिक लगाओ, क्या है, पाँच में तीन होंगे जनरली। अब आप आ जाओ ए या बी में, ठीक है, ए बी में क्या है, वन श्योर है। अब आपको थ्री फोर या टू फाइव होंगे, या थ्री फोर होंगे या टू फाइव होंगे, ठीक है। अब थ्री फोर में देखो, consumption requirement post harvest loss हो सकता है, ठीक है, आपको नहीं पता। Construction of family houses and setting up of village cold storage, village cold storage ये लॉन्ग टर्म है, शॉर्ट टर्म मतलब शॉर्ट टर्म के लिए दे रहे हैं, ये सारी लॉन्ग टर्म की चीज़ें। अब देखो purchasing of combine harvester, harvester tractor, tractor आता है कितना, मिनी ट्रक और ट्रैक्टर आते हैं दस दस पंद्रह पंद्रह लाख के, तो वो शॉर्ट टर्म क्रेडिट थोड़ा ना होगा, आप समझ रहे हो। दूसरा स्टेटमेंट आप सिंपली पहले ही रिमूव कर सकते हो कि यार ये लॉन्ग टर्म है, मिनी ट्रक हार्वेस्टर ये सारा लॉन्ग टर्म का है। आप टेली भी करते तब भी दो हट जाता, दो हट जाता तो आपका वैसे ही सही निकल जाता, मतलब अगर आपको दो एक पता होता दो हट जाता, बस हो गया क्वेश्चन वन थ्री फोर। तो this is how you need to think very calmly, very peace of mind, presence of mind वहीं पे रखना, टैली करना है, पहले देखना है क्वेश्चन में क्या गिवन है। अगर उन्होंने दिया है कि ये इसके स्पेस क्राफ्ट will, will दिया है तो इवोल्ड है, मतलब इन सब का मीनिंग है, इन सबको देख के जाना है आपको, और अगेन एंड अगेन सॉल्व करोगे तभी क्वेश्चन होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन मैंने क्यों दिया, देखो the Indo Sri Lankan trade consistently increase in the last decades. हमने क्या डिस्कस करा था ऊपर भी कि तीस साल हो गए, तीस साल में कोई चीज़ बढ़ती नहीं है, दस साल में भी, दस साल भी बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे भी नहीं बढ़ती, हमेशा अप्स एंड डाउन्स आएगा। तो ये हमारा वो लॉजिक है, हट गया पहला। नाउ सीधा आओ, एक हटाते ही अगर एक ऑप्शन में आप श्योर हो ना, सीधा आप स्टेटमेंट में आओ। अब आगे टू या थ्री, मतलब या टू सही है या थ्री सही है, ठीक है, मतलब एक गलत है और एक सही है, आप ये अपने ऑप्शन के बेसिस पर हो। अब आओ text and textile and textile article constitute an important item, ठीक है, हो सकता है, मतलब आपको नहीं पता। In the last five years, आपको बोल रहा है पाँच साल में, Nepal has been the largest trading partner in South Asia, fact है। यहाँ से सीधा ये वही केरला, नेपाल, नेपाल वगैरह, ये सारा same point, Tansen, tea board, tea board वगैरह, ये सेम क्वेश्चन वो हो गया, ठीक है, फैक्चुअल का क्वेश्चन। तो इसके बेसिस पे आप सोच सकते हो, तब आपका एक उस पर्सपेक्टिव में माइंड जाएगा कि यार नेपाल नहीं हो सकता, मतलब नेपाल वो छोटा भी है और साउथ ईस्ट एशिया। अब इस क्वेश्चन में क्या समझना है आपको कि क्वेश्चन उनको बांग्लादेश का ही देना था, मतलब बांग्लादेश ही अपना है साउथ एशिया में लार्जेस्ट पार्टनर, ठीक है, पिछले पाँच सालों में। लेकिन उन्होंने क्या किया, नेपाल को एज ए इनवॉलेंट्री घुसा दिया है, जैसे उन्होंने ई सर्विस सेक्टर करके उसमें ताइवान वाले, अरे सॉरी वियतनाम वाले क्वेश्चन में घुसाया है। तो you need to understand कि आपको जब वन एक, एक फैक्ट का स्टेटमेंट मिले तो उसमें अब स्कोप ऑफ मैनिपुलेशन इस क्वेश्चन में कहाँ पे है, यहीं पे है, इसी नेपाल में, मतलब बाकी कहीं नहीं लग रहा है, ठीक है। लास्ट फाइव ईयर कोई इतना वो बड़ा इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको यहाँ पे है कि नेपाल है, जैसे केरला वाला ऊपर क्वेश्चन था कि एलिफेंट सबसे ज़्यादा केरला है, तो केरला में मैनिपुलेशन का चांस है, केरला की जगह कुछ हो सकता है। टी बोर्ड का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में, वहाँ पे मैनिपुलेशन है।
ठीक है, जैसे तानसेन था, तानसेन की उपाधि वहाँ पे मैनिपुलेशन है कि तानसेन को उपाधि किसने दी थी, तो यहाँ पे स्कोप ऑफ मैनिपुलेशन है, यहाँ पे देखना है। नेपाल की जगह आप जब सोचोगे इस डायरेक्शन में सारे साउथ ईस्ट एशियन की कंट्रीज़ को लेके, तब आपका माइंड जाएगा कि नेपाल बहुत छोटू है, ऊपर से उनका चाइना के साथ अभी रिलेशन बढ़ रहा है तो क्या पता नहीं ट्रेड में कुछ इशू आया हो, और तीसरा अपना बांग्लादेश के साथ रिलेशन अच्छा है तभी बांग्लादेश है, ठीक है, तब जाके आपका माइंड आता है और इस डायरेक्शन में जाते तो ये आप स्टेटमेंट को हटा देते, थर्ड थर्ड हटाते आपका क्वेश्चन बन गया, ठीक है। अब ये क्वेश्चन देखो, ये क्वेश्चन हमने ऑलरेडी डिस्कस करा हुआ। पहला क्वेश्चन है कंपेरिजन का, मतलब ये बोल रहा है कि जो आरआरबी लोन प्रोवाइड करती है, शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक करती है, तो वो उसका डीसीसीबी का इक्वल है। बहुत लीस्ट इंपॉर्टेंट है कि कोऑपरेटिव बैंक कितना लोन प्रोवाइड कर सकती है जो रूरल एरियाज में एग्रीकल्चर सेक्टर में, ठीक है। ये क्वेश्चन 2010 का रिपीटेड है। फिर यह है कि one of the most important, ठीक है, हमने एक चीज़ देखी थी कि अगर आप एक फैक्चुअल स्टेटमेंट फाइंड आउट कर दो तो दूसरे लीनियंट की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, और ये ऑब्वियसली डीसीसीबी है तो वो अब क्या हाईआरकी में लोन तो देगी जो प्राइमरी एग्रीकल्चर सोसाइटी है, ये शॉर्ट टर्म लोन देती है जो एग्रीकल्चर सेक्टर में, और ये ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट काम होगा ना कि वो लोन तो देगी तभी तो वो डिस्पर्स करेंगे अल्टीमेटली। तो this is the lenient statement, ये फैक्चुअल स्टेटमेंट है कि इसकी पॉसिबिलिटी लिस्ट है, ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस करा हुआ है। इसको देखो, जमींदार हमने पढ़ा है, जमींदार जागीरदार, मतलब जो दार वर्ड है ना वो कुछ ना कुछ उससे रिलेटेड है कि जो रेवेन्यू कलेक्ट करते थे, उसके बेसिस पे तुम ये कर सकते हो कि डिजाइन रेवेन्यू पेयर सही है, मतलब ये सारा कुछ आपको सोचना है, मतलब वहाँ पे एग्जाम में माइंड लगाना है कि मिरासदार है, जमींदार है, जागीरदार है, जितना भी देखो आप, और भी दार है, मतलब जो उसमें जो अपने मॉडर्न इंडिया में जो भी ये जो रेवेन्यू पेयर थे स्टेट को, वो सारे, ठीक है, उसके बेसिस पर आपका तीसरा सही हो गया। अब आओ तुम इसमें बनिया, ये आपने सुना होगा। अब आपको इंग्लिश नहीं देखनी है कि बनियान वगैरह ये कुछ भी लिखा हो, आप हिंदी देखो, हिंदी में लिखा हुआ एग्जैक्टली बनिया। बनिया आपको पता है कि जैन होते हैं और वो मतलब ट्रेडिंग वो कम्युनिटी है। यहाँ पे देखो Indian agent of East India Company, Indian agent है और ईस्ट इंडिया कंपनी के, मतलब वो ट्रेड के रिलेटेड कुछ ना कुछ वहाँ पे कुछ ना कुछ बात हो रही होगी, और ये मैच भी कर रहा है कि बढ़िया है ट्रेडिंग के रिलेटेड हो गया आपका काम। ईस्ट इंडिया कंपनी अपना एजेंट क्यों बनाएगी, उसको ट्रेड करने के लिए तो बनाएगी। तो ये दोनों स्टेटमेंट आपका बस बेसिक नॉलेज से निकल गया कि बढ़िया और दार के बेसिस पे। टू थ्री हो गया खत्म आपका। तीन का हमने डिस्कस करा था कि तीन की तीन की पॉसिबिलिटी लिस्ट है, पहला आप सीधे हटा दो, मतलब ये था औरंग वो है आ, उसको क्या बोलते हैं, वेयर हाउस वो है, मतलब ये उन्होंने गलत दिया है। तो यहाँ पे भी ये चीज़ फुलफिल हो रही है कि तीन के तीन पॉसिबिलिटी बहुत गलत, मतलब बहुत कम है कि तीन के तीन सही हो। एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there, जैसे इस बार क्वेश्चन था इक्कीस में क्लाइमेट स्मार्ट एग्रीकल्चर का, बाकी लगभग लगभग तीन के तीन सही है। उसके बाद दार आ गया, दार के बाद बढ़िया आ गया, तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाता। अब देखो मैंने एक ऊपर डिस्कस किया था कि जो इकोनॉमी की टर्म्स होती है वो इनके लिए बहुत न्यूज़ में मतलब फेवरेट है। अब जैसे इन्होंने फणम पूछा था तो क्लोथिंग का थोड़ा ना पूछेंगे, आप सोचो उसमें फोर ऑप्शन थे, एक था क्लोथिंग, हिस्ट्री में कोई क्लोथ की क्या इंपॉर्टेंस है, मतलब क्लोथ कभी आपने सुना है कि क्लोथ मिल गया हो या क्लोथ का ऐसा कुछ नाम रखा हो। दूसरा एक ऑर्नामेंट करके वो था, ऑर्नामेंट का आपने कभी हिस्ट्री में सुना कि ऑर्नामेंट का कुछ नाम रखा था या फिर ऑर्नामेंट कहीं मिल गया? मतलब बहुत कम इंपॉर्टेंस है। वो बस सोसाइटी के सेगमेंट से है कि ऑर्नामेंट पहनते थे या फिर नहीं पहनते थे। ऐसा हमने कुछ नॉमेन कल्चर नहीं सुना है ऑर्नामेंट का या क्लोथिंग का। हमने सुना है कॉइन्स का, बहुत सारे कॉइन्स के टाइप जैसे दीनार वगैरह, ये तो दिल्ली सल्तनत में थे, वो हमने सुने। तो उसके बेसिस पे तुम जा सकते हो कि फणम कॉइन्स हो सकता है और ये सही भी है, मतलब इस टाइप से सोचना है आपको। इसमें आप सोचो कि ये तीनों टर्म्स उसकी है, इकोनॉमिक टर्म है, तो UPSC इकोनॉमिक टर्म पूछता है, पोर्ट का दो बार पूछ चुका है, उसके बाद रेवेन्यू सेटलमेंट के बहुत सारे क्वेश्चन पूछ चुका है पी वाई क्यूज़ में, ठीक है। तो आपको ये देखना है कि अगर वो आ, मतलब कुछ ऐसा हो इकोनॉमिक टर्म के रिलेटेड हो तो मेक श्योर कि आप उसको की क्लिक करो, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देखो, मतलब ये बोलता है कि जो नालसा की लीगल सर्विस जो एड है वो कौन कौन सा बंदा ले सकता है, ठीक है। आपको श्योर पता है क्वेश्चन के बेसिस पे कि दो गलत है, मतलब आपको दोनों को कॉम्प्लीमेंट करना है। पहले ये नहीं देखना कि क्वेश्चन देखने, पहले आपको ये देखना है कि इसमें पॉसिबिलिटी क्या है। तो अब आप सबसे पहले जाओ, इन्होंने बोला नालसा का, अब ऑल बोला, ऑल सीनियर सिटीजन में अमीर भी आएंगे, तो अमीरों को ऑब्वियसली तुम मतलब फ्री लीगल एड सर्विस नहीं दोगे, सीधा हट गया फोर। अब आओ तुम फोर हटते ही आपका आ गया टू सही है श्योर, थ्री या वन। अब एक क्वेश्चन को जैसे ही आप देख लो ना, आप सीधा ऑप्शन में आओ और ऑप्शन में टैली करो कि अब कितना निकल रहा है। मतलब इस आपको हमेशा ये दो पार्ट है क्वेश्चन सॉल्व करने के, ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट, इन दोनों को साथ में लेके चलना है। जैसे the moment you came to know कि भाई ऑल सीनियर सिटीजन नहीं है, आप सीधा आओ इसमें, फिर आओ आप इसमें टू पक्का सही है, मतलब आपका टू सही है कि जो ट्रांसजेंडर है उनके एनुअल इनकम जिनकी दो लाख से कम हो वो है। अब इन्होंने दिया कि एक ओबीसी का तीन लाख है और एक जो पर्सन जो एक लाख से कम हो। अब इसमें अगर आप सोचोगे, मतलब थोड़ा बहुत आइडिया लगाओगे तो जा सकते हो कि जो एक लाख से कम है उनको पॉसिबिलिटी है कि जो लीगल सर्विस एड है वो मिलेगी, क्योंकि जनरली किनको मिल रही है, जो गरीब है, जो मतलब जो अफोर्ड नहीं कर पा रहे उसमें। तो तुम अगर फाइनली मतलब आपको एक क्लिक करना है तो उसमें जाओ जिसकी इनकम सबसे कम हो, मतलब इन दोनों ऑप्शन में थ्री एंड वन में। बाकी अब ये कि एटलीस्ट आपका फिफ्टी फिफ्टी तो बना हुआ है। अब यहाँ पे अगर आप रिस्क लेते वन लाख वाली तो सही होती, क्योंकि इन्होंने पूछा ही क्वेश्चन उस सेंस में कि जो तुम लीगल सर्विस ऐड कर रहे हो वो फ्री में प्रोवाइड कर रहे हो, तो ऑब्वियसली जिसकी इनकम कम होगी, जो अफोर्ड नहीं कर सकता उसको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो इसमें थोड़ा बहुत एलिमेंट है मतलब नॉलेज वाला, लेकिन इतनी सब चीज़ें आप प्रिपेयर नहीं कर सकते हो। किसकी मतलब इन्होंने कितना डेप्थ में जाके क्वेश्चन पूछा है कि ऑब्वियसली फ्री लीगल एड कौन मतलब किसको मिल सकती है नहीं। और ये क्वेश्चन I think fourteen में पूछा हुआ एक बारी, वहाँ पे उन्होंने इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर है उसके बारे में बात करी थी, बट यहाँ पे एलिजिबिलिटी बात कर रहा है। तो आप जा सकते थे, मतलब थोड़ा बहुत अगर रिस्क लिया होता तो वन लाख का तो आपका क्वेश्चन निकल सकता था। आ, ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को मैंने क्यों दिया था, एक तो वर्ड है उलगुलन, उलगुलन वर्ड हिंदी वर्ड नहीं है, मतलब कुछ ट्राइबल के रिलेटेड है। जैसे इस बार उन्होंने हल्बी हो कू करके एक क्वेश्चन दिया था लैंग्वेज का, तो आप सोचो कि मतलब ये हल्बी हो कू है, ये ट्राइबल लैंग्वेज है। उलगुलन है, उलगुलन आपने नॉर्थ में कभी ऐसा सुना कि उलगुलन नाम हो? मतलब हर स्टेट का अपना अपना नाम होता है, जैसे तमिलनाडु कुछ नाम अलग होंगे, गांडीकोटा है जो आंध्रा का नाम है, जैसे कोटाइम है तो वो केरला के नाम हो गए, अब जैसे राजस्थान का कोई नाम होगा तो जैसलमेर वगैरह उस टाइप का होगा। मतलब आप सोच रहे हो कि रीजन या स्टेट स्पेसिफिक नाम होते हैं। तो उलगुलन कहीं नॉर्थ नाम ऐसा आपने सुना, बहुत प्रोबेबिलिटी रेयर है कि आपने सुना होगा। अब UPSC क्या कर रही है, आप देखना ग्रेट ट्यूमल्ट है, मतलब आप सोचो कि कुछ ग्रेट हुआ होगा, उसके बेसिस पे आप जा सकते हो फर्स्ट ऑप्शन में कि हाँ भाई रिवोल्ट मतलब 1857 में हुआ था। हमेशा एक चीज़ देखना कि एक फर्स्ट ऑप्शन में UPSC हमेशा वो कर रही है, गेम कर रही है कि आपको जैसे एक डेनिस वोवन का क्वेश्चन दिया था 2019 में, उसमें उन्होंने फर्स्ट ऑप्शन डायनासोर दिया था। जनता सोच रही होगी हाँ भाई डेनिस वोन और डायनासोर, मारो क्लिक और ख़त्म। एक लिबर्टी का क्वेश्चन दिया था उन्होंने, लिबर्टी में फर्स्ट ऑप्शन में यही दिया था नेगेटिव लिबर्टी। तो देखते ही आपको लगेगा हाँ फर्स्ट सही है, आप फोर्थ तक जाओगे नहीं, और फोर्थ ऑप्शन में वो था पॉजिटिव लिबर्टी का। एक और उन्नीस में क्वेश्चन दिया था इन्होंने रेन वाला, I don't वो आ, उससे रिलेटेड था कि आर्टिफिशियल रेन के रिलेटेड ऐसा कुछ था, क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए। तो उस ऑप्शन में उस क्वेश्चन को आप देखना, फर्स्ट ऑप्शन में उन्होंने दिया कि आर्टिफिशियल रेन करवाओ, मतलब ऐसा कुछ था उससे रिलेटेड था, बट वो गलत था। अब उस क्वेश्चन को देखना आपको समझ आएगा। इस क्वेश्चन में आप टैली कर सकते हो कि कुछ ग्रेट मतलब बहुत बड़ा हुआ, क्या पता इसी इसी रिवोल्ट में हुआ हो, मतलब पॉसिबिलिटी है कि आपको इसमें जाने का, माइट बी UPSC अब ये इंटेंशनली दे रही है या फिर अनइंटेंशनली दे रही है, वो I don't know, but मैंने देखा है बहुत सारे क्वेश्चन में कि वो लोग एक ऑप्शन में they want कि आप उसी ऑप्शन में लगा के उस क्वेश्चन को ख़त्म करो, मतलब जाओ ही मत। They want you to go in all the option, मतलब आपका पेशेंस लेवल भी चेक कर रहे हैं कि आप तीनों में आओ, एकदम हड़बड़ाहट में एक डाल के नहीं निकलना आपको। अब तुम आप इतना श्योर पता है तुमने। अब दूसरा एस्पेक्ट क्या है, अब आप नॉलेज में देखो 1857 सबने पढ़ा है, उलगुलन कहीं नहीं सुना, आप उसको हटाओ। मपिला रेबोलियन कहाँ हुई थी, केरला में, इधर, तो केरला का ये नाम नहीं है उलगुलन, ये हटाओ। इंडिगो रिवोल्ट आपने सबने पढ़ा है, ऑब्वियसली दो क्वेश्चन पूछे हैं, बीस में भी इस बार आया क्वेश्चन, और एक I think eighteen में नहीं सेवनटीन में सी ए पी एफ में पूछा हुआ, उससे पहले वो पूछा हुआ था जो नॉवेल लिखी थी इस इंडिगो रिवोल्ट पे, वो क्वेश्चन पूछा हुआ। इंडिगो रिवोल्ट आपने पढ़ रखी है तो इसमें उलगुलन नहीं है, एक ही वर्ड है जो ट्राइबल के रिलेटेड मैच हो रहा है वो ये। तो अब आपको इस मतलब पाँच छः टेक्निक्स का साथ में यूज़ करना, आपका नॉलेज भी यूज़ करना है कि ये है, आपका बेसिक सेंस यूज़ करना है कि केरला में है, फिर इंडिगो रिवोल्ट आपने पढ़ रखा है उस सेंस में भी यूज़ करना है, मैं मान रहा हूँ कि आपने पढ़ रखा है क्योंकि ये पी वाई क्यू में था। फिर उलगुलन वर्ड से मैचअप करना है कि ये ट्राइबल वर्ड है, तब जाके आपका क्वेश्चन निकलता है, ठीक है। तो अब आप इन सबको एक बार देख लेना, पूछ सकते हैं, मतलब मपिला रेबेलियन पूछ सकते हैं या इंडिगो रिवोल्ट फिर से पूछ सकते हैं। ये क्वेश्चन देखो हुंडी का है, इकोनॉमिक टर्म फिर से उन्होंने दिए, तो जो भी इकोनॉमिक टर्म है ना एंशियंट मिडिवल और एंशियंट मॉडर्न में, उनको आप एक बारी अच्छे से देख लेना। इस क्वेश्चन का देने का मकसद मेरा इतना ही था कि जो इकोनॉमिक टर्म है वो पूछ देख लेना। अब एक चीज़ सोचो, आप बी ऑप्शन पढ़ो, a diary to be maintain by daily accounts. यार UPSC मतलब जनरली ऐसे डायरी वायरी मेंटेन करना इतना UPSC के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। मतलब आप सोचो उन्होंने फणम में वो जो क्लोथ दिया था एक ऑप्शन, क्लोथ और ऑर्नामेंट, तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, रादर देन की जो इकोनॉमिक चीज़ें हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप इसको मतलब एक बार देख लेना, मतलब ये जो इकोनॉमिक टर्म्स हैं उनको देखना अच्छे से, ठीक है। और अब ये ये क्वेश्चन है, which of the following phrases defines the nature of the hundi generally refer to the sources of post Harsha period. तो आपको हर्षा का भी सब देखना है। अगर आप हर्षा पीरियड का सब देखते हैं तो I think इक्कीस में उन्होंने क्वेश्चन पूछा था कि हर्षा पीरियड तक कौन कौन से स्टेट्स थे।
तो आपको हर क्वेश्चन से मतलब क्वेश्चन से भी आपको फाइंड आउट करना है, फिर क्वेश्चन में जो पीरियड पूछा उसको भी गूगल करना है। अब इनको भी एक बार ही देखना है, जैसे ये है कि advisory issued by the king to his subordinates, उसको क्या बोलते हैं, डायरी है अगर कोई मेंटेन, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है वैसे, बिल ऑफ एक्सचेंज को अपना आंसर हो गया। And order from the feudal lord to his subordinate, उसको क्या बोलते थे वो भी आप एक बार ही देख लेना, ऐसा कुछ हो कहीं पे भी, ठीक है। अब ये क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन का देने का मेरा मकसद ये है कि आपको क्वेश्चन का इंटेंशन समझना है। अगर बिस्फेनॉल और ट्रिक्लोसन दे रहे हैं मतलब वो नेगेटिव चीज़ें हैं तभी दे रहे हैं। बीओडी पूछ रहे हैं तो वो इन्वायरमेंट के लिए हानिकारक है। प्रॉस्पेरस जुलीफेरा पूछ रहे हैं तो वो मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ है, मतलब तभी वो उन्होंने पूछा है। जनरली इन्वायरमेंट में वो लोग नेगेटिव टर्म पूछते हैं। जैसे उन्होंने तीन पेस्टिसाइड दिए थे, प्रोटो जो आप पता नहीं ऐसा कुछ नाम था उनके, एग्जैक्टली मेरे को याद नहीं। उन्होंने ऑप्शन में लिखा था कि सम एप्रीहेंशन है, मतलब कुछ ना कुछ उनके साथ इश्यू है तभी वो लोग पूछ रहे हैं। कल को डिक्लोफेनिक पूछ सकते हैं कि ये क्या इश्यू है इसके साथ। तो इसमें इन्होंने क्या पूछा है कि which of the following statement correctly explain the impact. ये जो इंपैक्ट पूछ रहा है वो नेगेटिव सेंस में पूछ रहा है UPSC, मतलब you need to understand the spirit of the question की जो इंडस्ट्रियल रिवोल्ट हुई थी उसका इंडिया पे इंपैक्ट क्या था। तो वो हमेशा, और पूछा है नाइनटीन जो फर्स्ट हाफ है मतलब एटीन फिफ्टी का पूछ रहा है, ये भी आपको इंपॉर्टेंट है। जो गिवन में क्या है वो देखना। जैसे हमने विल वाला क्वेश्चन किया था ऊपर, जो ई लीजा वाला था, विल में मतलब अभी फ्यूचर में लॉन्च होगा और इवोल्व दे रहा है, तो इवोल्व है तभी तो फ्यूचर में लॉन्च होगा ना, ठीक है। तो अब इंपैक्ट देखो, इंपैक्ट हमेशा नेगेटिव होगा, और UPSC ने अगर इंपैक्ट पूछा है इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन का, मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ हुआ है तभी पूछा है। अब आप इसमें देखो, अब इसमें जो भी नेगेटिव चीज़ होगी ना वही इसका आंसर होगी। इसको आप अच्छे से इसका समझना, मतलब इसका इंटेंशन देखना। Machines were introduce in the Indian textile industry in large number, अगर हुई होती तो वो तो पॉजिटिव इंपैक्ट होता ना, तो UPSC क्वेश्चन नहीं पूछती उसका। आप सोचो कुछ ना कुछ गड़बड़ी हुई है और ऊपर से ब्रिटिश इंडिया उस टाइम का पूछ रही है, मतलब कुछ ना कुछ दिक्कत है। आप इस क्वेश्चन का एक, एक पर्पज समझो, मतलब क्यों पूछा है, क्योंकि जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का बेनिफिट है वो इंडिया को मिला ही नहीं, इसलिए तो पूछ रहा है वो, ठीक है। Railway lines were laid in the many parts of the country, उससे क्या होगा, चलो पॉजिटिव है लेकिन इनका जो इंटेंशन है वो फुलफिल नहीं हो रहा। Heavy duties were imposed on the import of British manufacturing, ये इंपोर्ट पे थोड़ा ना थी, जो अपन एक्सपोर्ट कर रहे हैं ये तो बिल्कुल वो है, मतलब कॉन्ट्राडिक्टरी ऑप्शन है, ठीक है। अब तुम पहले में आओ, इंडियन हैंडीक्राफ्ट वर रूइंड, उनका जो पर्पज़ था वो यही है कि जो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हुई थी उससे जो अपना हैंडीक्राफ्ट सेक्टर था वो पूरा ही बर्बाद हो गया। तो इस पर्टिकुलर जो इम्पैक्ट वर्ड है उसकी मीनिंग आपको समझनी है। तो this is how you need to analyse, मतलब you need to understand कि वो किस टाइप से मतलब क्वेश्चन बना रहे हैं, उसमें क्या बोल रहे हैं, क्या क्या गिवन है। अब इसमें गिवन क्या है, एटीन फिफ्टी है उस पीरियड में, प्लस इंपैक्ट पूछ रहा है तो नेगेटिव चीज़ है। आपको क्वेश्चन देखते ही समझ आना चाहिए कि उन्होंने अब कल को ये पूछ लिया कि which of the following statement correctly explain the impact of education, जो भी रिफॉर्म्स लाए थे ब्रिटिश ने, तो वो पॉजिटिव में नहीं पूछेंगे कि ये पॉजिटिव है। जनरली उनका जो जो इंटेंशन है क्वेश्चन पूछने का वो नेगेटिव है कि ये पूछ सकते हैं कि भाई मास लिटरेसी उन्होंने प्रोवाइड नहीं करी थी या वुमेन एजुकेशन नहीं थी, इस टाइप से, तो वो क्वेश्चन वो आंसर सही हो जाएगा। ये वी एल सी है, यहाँ पे इस वर्ड को तोड़ो, विजिबल, विजिबल मतलब जो, जो आप देख सकते हो, मतलब विजिबल का मतलब ये है, ठीक है। लाइट कम्युनिकेशन आपको कुछ भी नहीं पता, आपको इतना पता है कि विजिबल का मतलब आप देख सकते हो। अब आओ, अब तुम ऑप्शन में आओ, ऑप्शन में क्या बोल रहा है, एक स्टेटमेंट गलत है। ऑप्शन बोल रहा है, ये मैं या फिर कोई दूसरा बंदा नहीं बोल रहा है, ये UPSC का ऑप्शन बोल रहे हैं कि एक स्टेटमेंट गलत है। अब आपको एक निकालना है, एक कहाँ पे निकाल सकते हो, एक हमने डिस्कस करी थी कि जो स्पेसिफिक फैक्ट है ना स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन हमेशा सही है। इस क्वेश्चन, इस पर्टिकुलर पैटर्न को आप देखना, हर क्वेश्चन में लग रहा है कि जो स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन है, देखें P V T Gs eight states, eighteen states और एक यूनियन टेरिटरीज में, तो ये स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन है। टी बोर्ड का हेडक्वार्टर दो जगह है, उन्होंने ब्रांचेस दी थी, मॉस्को और तेहरान में आई थिंक, तो ये एक स्पेसिफिक फैक्ट है। एक उन्होंने W H O air quality का दिया था कि ट्वेंटी फोर जो हार्स है और एक साल का है, ये स्पेसिफिक चीज़ है, ठीक है, गॉट that. इसको आप एक बार ट्राई करना, आपको समझ आ जाएगा। तो पहला सही हो गया। अब दूसरा हो, V L C is known as long range. Long range कैसी होगी जब वो विजिबल है? ये स्टेटमेंट कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रहा है, आप इसको समझो। फिर तीसरे में आओ कि V L C can transmit large amount of data faster than, obviously तभी तो UPSC ने पूछा कुछ प्रोग्रेसिव होगा तब, मतलब अगर कुछ जैसे अभी पूछ, वेब थ्री पॉइंट ओ पूछा है जैसे इस बार, तो वो चीज़ प्रोग्रेसिव है तभी UPSC पूछती है ना, मतलब कुछ ऐसा घटिया चीज़ होती तो वो थोड़ा ना पूछते, मतलब ये प्रोग्रेसिव चीज़ आई है उस सेक्टर में, पर्टिकुलर सेक्टर में तभी पूछी है, ठीक है। V L C has no electromagnetic interference, यहाँ पे तुम लोग मात खा सकते हो कि भाई नो बहुत एक्सट्रीम है, लेकिन उससे ज़्यादा क्वेश्चन हिंट कहाँ दे रहा है, विजिबल लाइट में। आपको इतना पता है कि वो विजिबल लाइट है, मतलब तुम देख सकते हो वो शॉर्ट टर्म होगी। यहाँ पे क्या दे रहा है, लॉन्ग रेंज। तो ये पर्टिकुलर स्टेटमेंट, सेकंड स्टेटमेंट पूरा ही एक्सट्रीम है, मतलब कॉन्ट्राडिक्टरी। आप सेकंड को हटाओ आपका ऑप्शन बन जाता। आपको ज़्यादा सोचना ही नहीं है, माइंड ही नहीं लगाना, आपको बस टैली करना है कि क्वेश्चन में क्या पूछा है ऑप्शन से। जैसे ऊपर हमने वो डिस्कस करे थे उलगुलन वगैरह जो भी है, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्या देखा है ये आप पढ़ो, एक ही बंदा है। सबसे पहले अशोक ने अपने इंस्क्रिप्शन के थ्रू, मतलब जो भी अपना रिलीजियस ज्ञान था, जो भी सोसाइटी का था, जो भी धम्मा कांता वगैरह धम्मा का पर्पज़ था, वो सारा इंस्क्रिप्शन के थ्रू ही उन्होंने रिवील किया सोसाइटी में। तो आप सीधा क्वेश्चन पढ़ते ही आप इन दोनों ऑप्शन को सीधा ही सेफली हटा सकते हो, समुद्रगुप्ता और हर्षवर्धना, क्योंकि या फिर तो वो कृष्णदेव राय का देंगे या अशोक का देंगे। अब कृष्णदेव राय का अगर आप पढ़ोगे तो कृष्णदेव राय ने इंस्क्रिप्शन के थ्रू दिए ही नहीं अपने जो भी अपना जो भी मतलब जो भी देना था उनको संदेश वगैरह जो भी जनरली अशोक ने दिया। और ये पर्टिकुलरली अगर आप पढ़ोगे तो अशोक आपको इतना पता है कि वो रिलीजियस मतलब एक सेक्युलर आदमी था। इन्होंने क्या बोला है कि जो भी अपने रिलीजन <coughs> को अप्रिशिएट करेगा और दूसरे को ब्लेम करेगा, ठीक है, out of excessive devotion to his own sect with the view of glorifying his own sect he rather injures his own sect very severely. मतलब अगर तुम अपने रिलीजन को प्रमोट कर रहे हो तो तुम खुद को ही इंजर कर रहे हो। तो ये ऑब्वियसली मतलब उसी के सेंस में बात है। अशोक का आपने सुना होगा, और UPSC अशोक का क्वेश्चन क्यों देती है, अकबर का क्यों देती है, कृष्णदेव राय का कुछ क्वेश्चन देती है, या इकोनॉमिक चीज़ का कोई क्यों क्वेश्चन देती है। तो इनको आपको इनका पीछे का एक पर्पज़ पता होना चाहिए कि they were the secular modern मतलब प्रोग्रेसिव रूलर थे अपने टाइम के, तो उसके बेसिस पे देती है। और ये ये एक बंदा था जिसने अपना जो भी संदेश वंदेश देना था वो इंस्क्रिप्शन के थ्रू दिया है, ठीक है। ये हो गया। अब देसर कथा है, ये मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है कि आपको नहीं पता और इतना सब कुछ आप नहीं प्रिपेयर कर सकते हो। ये क्वेश्चन डिविएशन का है, लेकिन इतना पता आपको कि जो देश यूज़ किया गया है वो स्पेसिफिक कंटेक्स्ट में यूज़ किया है। ये एक स्टेटमेंट है जो सबसे लीनियंट है।
मतलब ऑब्वियसली अगर फ्रीडम फाइटर है, जैसे भगत सिंह कोई बुक लेके तो भगत सिंह ऐसे थोड़ा ना बोलेंगे इंडिया देश पंजाबी ओनली है, मतलब वो तो पूरा फ्रीडम फाइटर थे। मतलब आप सोचो कि फ्रीडम फाइटर कंजर्वेटिव नहीं है, जनरली नहीं थे। मतलब उनका जो एक मेन आइडिया था वो नेशनलिज्म का था कि पूरे नेशन को आप फ्रीडम वो करवाओ, मतलब आज़ादी दिलवाओ। तो वो स्पेसिफिक कंटेक्स्ट ऑफ बंगाल में यूज़ करने की पॉसिबिलिटी लिस्ट है। और हमने डिस्कस करा था कि एक की प्रोबेबिलिटी है, एक निकालो कोई भी आपका क्वेश्चन बन जाएगा, ये हटा दो क्वेश्चन बन जाता है। ये क्वेश्चन ऐसे ही निकला था मेरा। बाकी सब ऑब्वियसली अब कोई बुक लिखेगा तो वार्निंग तो देगा ही against the colonial states, hypnotic context of mind, ये जो भी है, मतलब ऑब्वियसली वार्न तो करेगा ही, इंस्पायर्ड थी और इंस्पायर्ड भी करेगा, कोई इशू नहीं है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में आओ, हाँ परामिता, परामिता का वर्ड को तोड़ो। परामिता मतलब परम प्लस पिता, और परम क्या होता है, जो सुप्रीम होता है, परफेक्ट होता है। और इसमें आओ perfection whose attainment led to the Bodhisattva path, मतलब दोनों चीज़ मैच कर रही है और अपना जो बुद्धिज़्म है वो अपना थीम में भी है, मतलब दो चीज़ें मैच कर रही है, एक तो word association plus theme match कर रही है, ठीक है। ज़्यादा सोचो ही मत, रिस्क लेना है आपको, रिस्क नहीं लिया तो क्वेश्चन बनेगा ही नहीं, ठीक है। आ, ये क्वेश्चन देखो, अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। इन्होंने पूछा कि इंडिगो का जो कल्टीवेशन है वो ट्वेंटियथ सेंचुरी में क्यों डिक्लाइन हुआ। आपको जो गिवन है, एक ऊपर हमने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का क्वेश्चन डिस्कस किया था, इस क्वेश्चन में गिवन ये है कि जो ट्वेंटियथ सेंचुरी बिगनिंग में, मतलब 1910 के बाद, और जो इंडिगो कल्टीवेशन और इंडिगो जो रिवोल्ट हुई थी वो हुई थी 1859 में। अब इस क्वेश्चन को पढ़ के आपको इतना डिराइव करना है, ठीक है। अब ये क्वेश्चन 1900, ये जो 1859 है वहाँ का पूछ नहीं रहे हैं, ये question more of understanding based question पूछा आपको। अब देखो, peasant resistance to the oppressive conduct of planter, ये 1859 में भी हो गया था। आप ये सोच रहे होंगे हाँ भाई इंडिगो कल्टीवेशन इसलिए हट गया है क्योंकि पीजेंट है। मैंने ऊपर डिस्कस किया था कि ए ऑप्शन आपको वो है, बुलाती है मगर जाने का नहीं, वो वाला ऑप्शन है कि आपको पूरा हिंट देगा। डेनिसोवन था, ऊपर हमने डिस्कस किया था ग्रेट वो जो ट्यूमुल्ट वाला क्वेश्चन था, उलगुलन वाला, तो वहाँ पे UPSC सोच, मतलब वो चाह रहे हैं कि तुम पहले लगा के काम खत्म करो। लिबर्टी का क्वेश्चन था, उसमें आप जाके देख लो, पहला ऑप्शन ये नेगेटिव लिबर्टी है, बट जो सही दिया उन्होंने वो पॉजिटिव लिबर्टी दिया, वो I think उन्नीस का ही क्वेश्चन है। तो पहले ऑप्शन को कभी टिक नहीं मारना, फोर के फोर देखने हैं, मतलब ये आप अभी से एक, एक अपने बुक में लिख लो कि मेरे को फोर ऑप्शन तक टैली करने हैं, मतलब एक एक, ठीक है। अब इन्होंने गिवन में क्या था, गिवन में ये था कि 1910 के बाद, तो पहला ऑप्शन गलत हो गया, पीजेंट वो जो रेजिस्टेंस थी वो तो 1859 में हुई है, ठीक है। अब तीसरा देखो, नेशनल लीडर्स अपोजिशन, ये तो पहले ही किया होगा ना, 1910 में क्यों करेंगे, मतलब जब 70 साल बाद जब इंडिगो कल्टीवेशन मतलब कम हो रहा है उस टाइम करेंगे, ऑब्वियसली इसी टाइम करेंगे ना जब रिवोल्ट हुई थी, तो ये गलत हो गया। गवर्नमेंट कंट्रोल और प्लांटर्स, ये तो अपसेट स्टेटमेंट है, मतलब बात ही नहीं बन रही है। ऑब्वियसली अगर ब्रिटिश गवर्नमेंट एक प्रमोट कर रही है तो वो ऑब्वियसली उसी टाइम करेंगे ना जब ये 1859 में हुआ था। अब तुम दूसरे स्टेटमेंट पे आओ, मतलब ये पर्टिकुलरली क्वेश्चन में आपको ये समझना है। दूसरा क्या बोल रहा है कि it's unprofitability in the world market because of new invention, मतलब ये बोल रहा है ना कि जो सिंथेटिक इंडिगो था उसका मतलब इन्वेंशन हो गया था और जो ये प्लांट कर रहे थे उसका डिक्लाइन हो गया था। अब तुम दूसरे पे आओ, अब तुम्हें समझ आएगा कि इनका जो क्वेश्चन पूछने का वो इंटेंशन था वो ये नहीं है कि भाई कब हुई थी, मतलब वो लोग पूरा, हमने एक ऊपर डिस्कस करा था, नहीं ऊपर वाले वीडियो में नहीं, एक स्पेक्ट्रम वाले वीडियो में मॉडर्न हिस्ट्री में, कि तुम कुछ भी रिवोल्ट तैयार कर रहे हो, कोई भी मूवमेंट तैयार कर रहे हो, तो हमेशा उसका इम्प्लीकेशन देखना है कि इम्प्लीकेशन क्या हुआ।
अब इस क्वेश्चन का पर्टिकुलरली क्वेश्चन का इम्प्लीकेशन देखते तो आपको समझ आता कि जो इंडिगो की कल्टीवेशन है वो डिक्लाइन क्यों हुई थी। मतलब इन्होंने पूछा नाइन, ये ईयर देखो ना, ये गिवन बहुत इंपॉर्टेंट है कि 1910 के बाद तभी जाके आप बी को करेक्ट करोगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में आपको बहुत सारी चीज़ों का यूज़ करना है, अपने नॉलेज का यूज़ करना है 8059 का, फिर आपको ये यूज़ करना है कि ये दोनों हट जाएंगे, ये तीनों, क्योंकि ये तीनों एब्सर्ड स्टेटमेंट है। फिर आपको समझ आएगा कि हाँ मतलब सिंथेटिक चीज़ें आ गई थी तब जाके उनका इंडिगो कल्टीवेशन हट गया था, ठीक है, क्योंकि ये ज़्यादा वो था मतलब प्रॉफिट ओरिएंटेड नहीं था। अब इसमें देखो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, इन्होंने क्या देखा, रिफ्लेक्ट्स, ये कुछ टर्म्स है जैसे इंस्पायर हो गया, रिफ्लेक्ट्स हो गया, या जैसे हमने वो क्वेश्चन दिया था ऊपर डिस्कस किया था कि राइस की प्राइस कैसे अफेक्ट होगी, ठीक है, एक इन्फ्लुएंस हो गया, इन्फ्लुएंस हो गया, ठीक है, एक क्वेश्चन आया था बीरिंग अपॉन, ठीक है। इस टाइप के क्वेश्चन में जनरली फोर के फोर सही होंगे, क्योंकि जनरली ये क्वेश्चन ब्रॉड चीज़ें इंडिकेट कर रहे हैं। बॉन्ड यील्ड में ये था कि वो कैसे इन्फ्लुएंस हो गई, ब्रॉड चीज़ें ये कर रही थी, राइस की प्राइस में सब कर रहे हैं, मतलब अनलेस एंड अनटिल बहुत एक्सट्रीम ना हो तब तक नहीं होगा। इन्होंने दिया है universal declaration on human rights, preamble में भी है सोशल जस्टिस वगैरह इनकी बात की हुई, डीपीएसपी में भी की हुई है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ में भी बात की हुई है। सबसे पहले अगर आपको एक भी पता हो कि जो एक फंडामेंटल ड्यूटीज़ है कि जो वुमन की डेरोगेटरी प्रैक्टिस है उनको रिनाउंस करो, तो वो ऑब्वियसली एक तरीके से मतलब, अ, सोशल जस्टिस है उसकी बात कर रहा है, तो होगा, मतलब ये ब्रॉड स्टेटमेंट है, इसमें सब कुछ आएगा अनलेस एंड अनटिल आपको स्पेसिफिक नौ की नौ पता है। और उसमें भी एक चीज़ है कि इंटरप्रिटेशन वेरी करेगा, मतलब और इतना उसमें जाना ही नहीं है इंटरप्रिटेशन वगैरह, उसमें ब्रॉड है, नौ ड्यूटीज है, नौ में से एक का इंटरप्रिटेशन तो क्या पता वो इससे मैच होता हो, मतलब इतना आपको सोचना ही नहीं है वहाँ पे कि भाई नहीं होगा, ठीक है, उस टाइप का स्टेटमेंट सही होगा। गोल्डन ट्रांचे अगर आपको नहीं भी पता हो, आईएमएफ, ये, ये क्वेश्चन हमने एक, अ, रैपिड क्रेडिट फाइनेंसिंग वाला डिस्कस किया था 2022 के पेपर में, उसमें भी उन्होंने वर्ल्ड बैंक का ऑप्शन बनाया था लोन सिस्टम। अब एक चीज़ देखना, वर्ल्ड बैंक जनरली क्या कर रहा है, जो भी लोन दे रहा है मतलब, या फिर वो एक मोर ऑफ डेवलपमेंटल पार्टनर है, बट ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, अगर आप फॉरेक्स रिजर्व और उन सब चीज़ों का देख के जाते हैं तो वो हो जाता। बट आपको ये देखना है कि one of the operation of central bank ये आपने पढ़ा है था नहीं, जैसे, अ, ऑपरेशन ट्विस्ट वगैरह ऐसा कुछ होता तो हम लोग लगा सकते थे, बट ये नहीं है, ठीक है। Credit system granted by the W T O, W T O credit system कहाँ देता है, वो तो अपना ट्रेड और उनमें काम करता है, मतलब वो इसका फील्ड ही नहीं है। फील्ड किसका है, ए या डी का। अब यहाँ पे एटलीस्ट आप फिफ्टी फिफ्टी में हो, अगर आपको थोड़ा बहुत पता होता कि I am F का है तो हो जाता। इसके बेसिस पे आपको क्या करना है कि जो I am F theme है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसकी ऑफिशियल साइट पे जाके आपको देखना है अच्छे से। अब इस क्वेश्चन में देखो, इस क्वेश्चन को आपको देख लेना, मैं क्या कर रहा हूँ कि फोर में, आ, फोर स्टेटमेंट का ऑप्शन है, आ, क्वेश्चन है, उसमें देखो आप फैक्ट निकालो, जो एक्सट्रीम स्टेटमेंट है या फैक्ट है उनको निकालो। Aadhaar meta data can not be stored more than three months, क्या पता फोर मंथ्स हो या फाइव मंथ्स हो, पहला फैक्ट हो गया, उसके बेसिस पे आप निकालो, वन गलत हो गया और, आ, ये डी गलत हो गया। अब या तो टू फोर होंगे या थ्री होगा। हमने एक चीज़ क्या डिस्कस करी थी कि फोर स्टेटमेंट में एक की पॉसिबिलिटी सही होने की बहुत लीस्ट है, आप एक को हटा दो, क्योंकि एग्जामिनर हमेशा एक स्टेटमेंट सही करेगा और तीन गलत करेगा, ये बहुत बड़ी लीस्ट पॉसिबिलिटी, और ये अभी तक कभी हुआ ही नहीं UPSC के ऑप्शन में कि फोर स्टेटमेंट है और उसमें एक सही है, या उसमें फोर के फोर सही है तो उसके बेसिस पर अपना सी भी चला गया। तो मतलब टू और फोर सही है, आप टू और फोर देख लो, और ये गलत भी है थ्री कि इंश्योरेंस प्रोडक्ट के लिए आधार मैंडेटरी नहीं है, ठीक है? तो ये क्वेश्चन ऐसे निकल जाता है मतलब सब चीज़ों का यूज़ करके। अब ये क्वेश्चन है फॉलोइंग अप्रोप्रिएट ब्यूरोक्रेसी अब ये चीज़ें इस क्वेश्चन में क्या करना है, इन्होंने बोला कि अप्रोप्रिएट मतलब जो सबसे बेस्ट है ना इन चारों में से, ये चारों के चारों सही है, लेकिन जो कोर काम है ब्यूरोक्रेसी का वो पब्लिक पॉलिसी है। अब जनरली क्या होता है, इस क्वेश्चन में हमेशा देखना, एक चीज़ देखो आप आप क्या करते हैं मतलब ज़्यादातर अगर एक में आप एक में क्लिक नहीं करते तो आप दो में करते, अगर आप पेशेंसली चार ऑप्शन नहीं फॉलो करते तो दो में नहीं करते तो आप सी में पक्का करते, डी तक आने के लिए आपको पेशेंस चाहिए। UPSC ये बोल रहा है, जैसे लिबर्टी वाले क्वेश्चन में था, उलगुलन वाले क्वेश्चन में, देखो सब में डी ऑप्शन है। ये अभी जैसे एक क्वेश्चन और ऊपर हमने डिस्कस किया था, उसमें भी फोर्थ ऑप्शन था। और भी मैंने बहुत क्वेश्चन देखे हैं जिसमें जनरली क्या होता है, वो लोग जो ऑप्शन डी होता है वहाँ तक जाना चाह रहे हैं, मतलब तुम्हें तुम्हें वो लोग चाह रहे हैं कि तुम लास्ट डी ऑप्शन तक जाओ और पेशेंस के साथ उसको देखो कि उसमें क्या प्रोबेबिलिटी है क्या नहीं है, उसके बेसिस पे आपको लगाना है, ठीक है। तो दिस इज़ द मोस्ट, मतलब ये जो पूछा है इन्होंने कि बेस्ट अप्रोप्रिएट डेफिनेशन क्या है ब्यूरोक्रेसी के, तो जो कोर काम है ब्यूरोक्रेसी का वो पब्लिक पॉलिसी इंप्लीमेंट तो करना है, बाकी सब तो चलो ये सेकेंडरी चीज़ है, लेकिन यहाँ पे आपको कोर निकालना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में हमेशा देखना है कि फोर स्टेटमेंट के जो भी ऑप्शन जो सिंगल स्टेटमेंट होते हैं उसमें फर्स्ट में डायरेक्टली नहीं जाना, आपको सोच के जाना है, ठीक है। तो ये अराउंड फोर्टी फाइव क्वेश्चन है टू थाउजेंड ट्वेंटी के जो मैंने डिस्कस किए हैं। बाकी ये है कि मैं फुल पेपर भी आई थिंक ट्वेंटी और ट्वेंटी वन का डिस्कस कर लूँगा कि कौन कौन से क्वेश्चन नॉलेज से निकलेंगे, कौन कौन से ट्रिक से निकलेंगे, कौन से क्वेश्चन है जो छोड़ने हैं आपको, ठीक है। तो चलो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for the watching. मिलते हैं अगले वीडियो में।